कि वहाँ। और दोस्तों आप लोग जरा तालियां बजाते रहे ताकि आप लोग भी थोड़ा गर्म रहे और शायर को भी हौसला मिलता रहे।
आज का ये मुशायरा सदर मोहतरम से इजाज़त चाहते हुए गज़ल का मतलब मुलाहिज़ा फरमाएं। दिल को राहत नहीं, जाने क्या कह दिया, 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 आसरा दे के बे आसरा कर दिया, आसरा दे के बे आसरा कर दिया, दिल को राहत नहीं, जाने क्या कह दिया। अब तो आ जा के तेरी खुशी के लिए। नाज़िम मुशायरा सदारत फरमा रहे मेरा ये शेर, अब तो आ जा के तेरी खुशी के लिए, अब तो आ जा के तेरी खुशी के लिए, अब तो आ जा के तेरी खुशी के लिए, सारी दुनिया को मैंने खफा कर दिया, सारी दुनिया को मैंने खफा कर दिया, दिल को राहत नहीं, जाने क्या कर दिया। शुक्रिया। तेरे सर की कसम बेवफा मैं न था। गजल का मतलब, गजल का शेर है। तेरे सर की कसम बेवफा मैं न था, तेरे सर की कसम बेवफा मैं न था, तेरे सर की कसम बेवफा मैं न था, मुफलिसी ने मुझे बेवफा कर दिया, मुफलिसी ने मुझे बेवफा कर दिया, मुफलिसी ने मुझे बेवफा कर दिया, आसरा दे के बे आसरा कर दिया। मुझको बर्बाद होने का सदमा नहीं। रियाज़न के साहब बैठे हैं और मेरे शेर इनके कदमों में शेर रख के पढ़ रहा हूं मैं। मुझको बर्बाद होने का सदमा नहीं, मुझको बर्बाद होने का सदमा नहीं, मुझको बर्बाद होने का सदमा नहीं, हक मोहब्बत का मैंने अदा कर दिया, हक मोहब्बत का मैंने अदा कर दिया। बेपिए ही मेरे होश जाते रहे, बेपिए ही मेरे होश जाते रहे, बेपिए ही मेरे होश जाते रहे, बेपिए ही मेरे होश जाते रहे। जाम शाक़ी ने जब मुस्कुरा कर दिया, जाम शाक़ी ने जब मुस्कुरा कर दिया। शुक्रिया दोस्तों। और गजल का मक्ता मुलाहिज़ा फरमाएं। तूने अजमल की जानिब से मुंह फेर कर, तूने अजमल की जानिब से मुंह फेर कर, तूने अजमल की जानिब से मुंह फेर कर, जख्म इस दिल का फिर से हरा कर दिया।
बहुत बहुत शुक्रिया आरिफ अजमल साहब। दोस्तों इसी तरह आप साथ देते रहिए। मैं भी कोशिश कर रहा हूँ कि मुख्तसर से मुख्तसर निज़ामत करूँ, एक शेर या सिर्फ थोड़ा बहुत कुछ बोल दूँ, क्योंकि होता यह है कि नाज़िम मुशायरा इतना वक्त ले लेता है कि शायर को और वक्त कम पड़ जाता है। आइए मैं अगले शायर को बुलाता हूँ जो बहुत अच्छा शेर कहते हैं और दिल्ली जब भी आते हैं तो मेरी मुलाकात रहती है यूसुफ कुरैशी साहब से, इस शेर के साथ कि हाथ की लकीरों से फैसले नहीं होते, हाथ की लकीरों से फैसले नहीं होते, अज़्म का भी हिस्सा है जिंदगी बनाने में। आप लोग तालियां बजा दीजिए और इस्तकबाल करिए।
अस्सलाम वालेकुम। सदर मोहतरम की इजाज़त चाहते हुए गज़ल के चंद असार समाअत पर। चरागों की मानिंद जलता रहा हूँ, चरागों की मानिंद जलता रहा हूँ, अंधेरों की ज़द से निकलता रहा हूँ। चरागों की मानिंद जलता रहा हूँ, अंधेरों की ज़द से निकलता रहा हूँ। ज़रा कोई कह दे हवाओं से जाकर, ज़रा कोई कह दे हवाओं से जाकर, मैं तूफान का रास्ता बदलता रहा हूँ। चरागों की मानिंद जलता रहा हूँ, अंधेरों की ज़द से निकलता रहा हूँ। ज़रा कोई कह दे हवाओं से जाकर, मैं तूफान का रास्ता बदलता रहा हूँ। अदावत मुझे रास आती नहीं है, अदावत मुझे रास आती नहीं है, मोहब्बत के सांचे में ढलता रहा हूँ। अदावत मुझे रास आती नहीं है, मोहब्बत के सांचे में ढलता रहा हूँ। चरागों की मानिंद जलता रहा हूँ, अंधेरों की ज़द से निकलता रहा हूँ। गिराया है हालात ने मुझको अक्सर, गिराया है हालात ने मुझको अक्सर, मैं हिम्मत से अपनी संभलता रहा हूँ। गिराया है हालात ने मुझको अक्सर, मैं हिम्मत से अपनी संभलता रहा हूँ। पता क्या बताता किसी को मैं अपना, पता क्या बताता किसी को मैं अपना, कराए का घर था बदलता रहा। पता क्या बताता किसी को मैं अपना, पता क्या बताता किसी को मैं अपना। शुक्रिया। कराए का घर था बदलता रहा हूँ, चरागों की मानिंद जलता रहा हूँ, अंधेरों की जद से निकलता रहा हूँ। शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया यूसुफ कुरैशी साहब। पता क्या बताता किसी को मैं अपना, किराए का घर था बदलता रहा। मैंने हालांकि वादा किया था कि मैं निज़ामत में इख्तिसार करूँगा, लेकिन वो चुल मचती है ना, फ़ौरन शेर वो पढ़ना पड़ गया। बहरहाल ये गम ये नहीं कि पास मेरे मालो ज़र नहीं, गम ये नहीं कि पास मेरे मालो ज़र नहीं, गम ये है ज़िंदगी में तुम्हारी कमी नहीं। और कोशिश हजार की न हुए ख़त्म फासले, दीवार बन के राह में दौलत खड़ी रही। आइए असरारुल हक असरार साहब को सुनते हैं, बहुत अच्छा कलाम है उनका और बहुत अच्छा पढ़ती भी है, सहाफ़ी भी हैं, मशहूर है यहाँ के तो सब लोग जानते हैं।
अस्सलाम वालेकुम। तारुफ़ शेर के साथ और सदर साहब से इजाज़त चाहते हुए बग़ैर किसी तमहीद के, मैं एक सहाफ़ी हूँ, खबरों का काम करता हूँ। मैं एक सहाफ़ी हूँ, खबरों का काम करता हूँ, बचा के वक्त सहाफ़त के नाम करता हूँ। नाजिम साहब का हुक्म है कि चंद अशार पढ़ने हैं, तो मैंने बैठे बैठे सोचा कि चंद अशार छांट छांट के पढ़ने हैं।
पहले चार मिसरे सुने कि ये अदबी महफिल है और मौलाना गफ्फार साहब जो है नूरपुर की अहले दानिश शख्सियत में शुमार किए जाते हैं और सदारत कर रहे हैं। आज के हमारे भी उस्ताद हैं, मौलाना साहब के नहीं है बल्कि हमारे बड़े भाई के भी उस्ताद मौलाना साहब तशरीफ रखते हैं। बड़े अदब के साथ चार मिसरे पेश करता हूँ। हाथ मिल जाते हैं लेकिन दिल नहीं मिलते कभी, हाथ मिल जाते हैं लेकिन दिल नहीं मिलते कभी। एक जगह दरिया के दो साहिल नहीं मिलते कभी, एक जगह दरिया के दो साहिल नहीं मिलते कभी। और अहले दानिश एक हो जाते हैं लड़ भिड़ने के बाद, भूल कर आपस में तो जाहिल। अहले दानिश एक हो जाते हैं लड़ भिड़ने के बाद, भूल कर आपस में तो जाहिल नहीं मिलते कभी। और एक शेर देखें कि थोड़ी सी एक भूल की ऐसी सजा मिली, दिल की गहराई से शेर है कि थोड़ी सी एक भूल की ऐसी सजा मिली, उम्रें तमाम हो गई इंसाफ के लिए। थोड़ी सी एक भूल की ऐसी सजा मिली, उम्रें तमाम हो गई इंसाफ के लिए। और आपके हुजूर पेश करता हूं कि ए रहबरान कौम जरा होश में आओ, ए रहबरान कौम जरा होश में आओ, तौबा करो, खुदा से डरो, तुम नशे में हो। ए रहबरान कौम जरा होश में आओ, तौबा करो, खुदा से डरो, तुम नशे में हो। उस्ताद शायर रियाज के साहब भी तशरीफ रखते हैं और हाशिम हसीरी साहब भी उस्ताद शायर तशरीफ रखते हैं। और नूरपुर के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी शायरी होती है, तो नूरपुर की जानिब से एक शेर आप लोगों के हवाले। थोड़ी सी एक भूल की ऐसी सजा मिली, उम्रें तमाम हो गई इंसाफ के लिए। दोस्तों मतलब और आता है तो सुना हमेशा बेइरादा बोलता है, हमेशा बेइरादा बोलता है, जो जाहिल है ज्यादा बोलता है। और ये शेर नूरपुर की जानिब से है कि हमेशा बेइरादा बोलता है, जो जाहिल है ज्यादा बोलता है। ज़बाने ज़ौक़ो दागो मीरो गालिब, ज़बाने ज़ौक़ो दागो मीरो मोमिन, हमारा खानवादा बोलता है। ज़बाने ज़ौक़ो दागो मीरो मोमिन, हमारा खानवादा बोलता है। और शेर है कि सखावत से गनी है क़ल्ब जिसका, मौलाना क़य्यूम साहब तशरीफ रखते हैं कि सखावत से गनी है क़ल्ब जिसका, वो तंगी को कुशादा बोलता है।
हमेशा बेइरादा बोलता है, जो जाहिल है ज्यादा बोलता है। और ज़बाने ज़ौक़ो दागो मीरो गालिब हमारा खानवादा बोलता है। और आखिरी शेर है कि मोहब्बत का जिसे दावा है असरार, मोहब्बत का जिसे दावा है असरार, मेरे दुश्मन से ज्यादा बोलता है। खुदा हाफिज़।
बहुत बहुत शुक्रिया असरारुल हक असरार साहब। अब्दुल क़य्यूम जमील साहब से दरख्वास्त करता हूँ मैं कि वो आएँ और अपना कलाम पेश करें। इस शेर के साथ क्या आओ जी भर के बातें करें, आओ जी भर के बातें करें, वरना कल तुम कहाँ हम कहाँ। दोस्तों तालियों से इस्तकबाल हर शायर का करते हैं।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हज़रात, जैसा कि आप हज़रात को थोड़ा सा नहीं, मुझे नहीं लग रहा ना, हाँ इसे थोड़ा ऊंचा करो, बस बस यही रहेगा, बस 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 बस। हज़रात, आज की ये खूबसूरत महफिल आली जनाब डॉक्टर हज़रत मौलाना सिराजुद्दीन नदवी साहब की सदारत में बड़ी तेज़ी के साथ अपना सफ़र तय कर रही है। इसी के साथ साथ मैं ये बताऊं कि मैं शायद बहुत अच्छा तो नहीं पढ़ पाऊंगा, क्योंकि कई रोज़ से तबीयत ज़्यादा ख़राब रही। इसका एहसास आपको मेरी आवाज़ से शायद हो भी रहा होगा। दो या तीन शेर पढ़ता हूँ, उसके बाद जगह देता हूँ। उनसे भी हमने तरके ताल्लुक किया नहीं, उनसे भी हमने तरके ताल्लुक किया नहीं, उनसे भी हमने तरके ताल्लुक किया नहीं, जिन दोस्तों से कोई हमें फायदा नहीं, जिन दोस्तों से कोई हमें फायदा नहीं, और मैं तेरे आगे किस लिए फैलाऊं अपने हाथ, मैं तेरे आगे किस लिए फैलाऊं अपने हाथ, तू भी तो मेरे जैसा है, तू भी खुदा नहीं, तू भी तो मेरे जैसा है, तू भी खुदा नहीं। मैं तेरे आगे किस लिए फैलाऊं अपने हाथ, तू भी तो मेरे जैसा है, तू भी खुदा नहीं। और आंखों में वो सुरूर ना, चेहरे पे ताजगी, आंखों में वो सुरूर ना, चेहरे पे ताजगी, तुम कैसे कह रहे हो कि कुछ भी हुआ नहीं, तुम कैसे कह रहे हो कि कुछ भी हुआ नहीं। आंखों में वो सुरूर ना, चेहरे पे ताजगी, तुम कैसे कह रहे हो कि कुछ भी हुआ नहीं। और मक्ता कि अल्लाह के हुजूर में झुक जाइए जमीन, अल्लाह के हुजूर में झुक जाइए जमीन, इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं।
शुक्रिया साहब। अल्लाह के हुजूर में झुक जाइए जमीन, अल्लाह के हुजूर में झुक जाइए जमीन, इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं, उनसे भी हमने तरके ताल्लुक किया नहीं।
जमील साहब ने बहुत अच्छा कलाम पेश किया। आइए दोस्तों, मैं आपको ये और बताता चलूँ, मेरे जहन से बात निकल गई थी। ये मुशायरा इस वक्त लाइव हो रहा है एशिया टाइम्स पर। आप अपने यार दोस्तों को भी इसे घर बैठे सुनवा सकते हैं। Ashraf Ali Bastavi साहब जो दिल्ली से हमारे साथ तशरीफ लाए हैं, वो इसे लाइव कर रहे हैं। मैं उनका शुक्रगुजार भी हूँ। और आइए नईम राजा साहब से उनका कलाम सुनते हैं इस शेर के साथ कि मिलके झुक गई अजनबी नजरें, मिलके झुक गई अजनबी नजरें, दिल से दिल हम कलाम हो न सका, हाय मजबूरियां मोहब्बत की, हाथ उठा सलाम हो न सका। नईम राजा साहब, दोस्तों तालियां भूल जाते हैं आप लोग बजाने।
सदर मोहतरम और नाज़िम मुशायरा, शोराए इकराम और सामाइन हज़रात, बस यही चल रहा है। चार मिसरों से अपना सफ़र शुरू करता हूँ। अर्ज करता हूँ कि बस्ती का हर शख्स उसे पहचाने हैं, बस्ती का हर शख्स उसे पहचाने हैं, रस्सी का जो सांप बनाना जाने। बस्ती का हर शख्स उसे पहचाने हैं, रस्सी का जो सांप बनाना जाने हैं। और शेर कहता हूँ कि गांव का हर एक शख्स असर में है अपने, गांव का हर शख्स असर में है अपने, बच्चा बच्चा कहना हमारा माने है। चार मिसरों से चार मिसरों और अर्ज करता हूँ कि वैसे तो माँ का प्यार शहादत नहीं देता, वैसे तो माँ का प्यार शहादत नहीं देता, बेटों को लड़ाई की इजाजत नहीं देता, और मैदान सियासत में कफन बांध के उतरो, तोहफे में कभी कोई हुकूमत नहीं देता।
वैसे तो माँ का प्यार शहादत नहीं देता, बेटों को लड़ाई की इजाजत नहीं देता। मैदाने सियासत में कफन बांध के उतरो, तोहफे में कभी कोई हुकूमत नहीं देता। चार मिसरे और अर्ज करता हूँ कि झुलसते प्यार के मौसम मिले हैं, झुलसते प्यार के मौसम मिले हैं, बहारों में ये कैसे गम मिले हैं। झुलसते प्यार के मौसम मिले हैं, बहारों में ये कैसे गम मिले हैं। और फिर कहता हूँ कि बहुत करता है वो यारों की बातें, बहुत करता है वो यारों की बातें, उसे धोखे अभी कुछ कम मिले हैं। बहुत करता है, बहुत करता है वो यारों की बातें, बहुत करता है वो यारों की बातें, उसे धोखे अभी कुछ कम मिले हैं। और यहीं से गजल का मतलब अर्ज करता हूँ कि कर दिया गर्दी से अय्याम ने लाचार गिरे, कर दिया गर्दी से अय्याम ने लाचार गिरे, यूं मुसीबत का किसी सर पे ना कोसार गिरे। और मैं तेरे शहर में तन्हा हूँ वफा का मुजरिम, मैं तेरे शहर में तन्हा हूँ वफा का मुजरिम, गम नहीं मुझको अगर संग की बौछार गिरे। मैं तेरे शहर में तन्हा हूँ वफा का मुजरिम, गम नहीं मुझको अगर संग की बौछार गिरे। और फिर कहता हूँ, नाजिम साहब तवज्जो चाहूंगा, कहता हूँ कि तोहमतें थोपते हैं मुझ पे जमाने वाले, तोहमतें थोपते हैं मुझ पे जमाने वाले, मेरे मौला ना मेरे ज़र्फ का मयार गिरे। तोहमतें थोपते हैं मुझ पे जमाने वाले, मेरे मौला ना मेरे ज़र्फ का मयार गिरे। और शेर कहता हूँ कि बढ़कर तूफानों समंदर में डुबो देना मुझे, बढ़कर तूफानों समंदर में डुबो देना मुझे, मेरे हाथों से अगर छूटकर पतवार गिरे। बढ़कर तूफानों समंदर में डुबो देना मुझे, मेरे हाथों से अगर छूट के पतवार गिरे। और मतदान करता हूं कि जब से मफलूज हुआ सोच का पंछी राजा, जब से मफलूज हुआ सोच का पंछी राजा, गम नहीं टूट के अगर मस्जिद और मीनार गिरे।
नईम आज़मी साहब बहुत अच्छी शायरी सुना रहे थे और उन्होंने ऐसा जोश भर दिया है कि बहुत अच्छी तरह से सब लोग इख्तिसार से काम लेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि जल्दी ही ज़हमतें तमाम हो जाएंगी। आइए असरार अदील साहब से गुजारिश करूं कि वो आए और अपना कलाम पेश करें। असरार अदील साहब मौजूद है? असरार साहब अदील साहब नहीं आए? चलिए, इनका तो और भी शुक्रिया, और शायरों के मुकाबले में इनका ज़्यादा शुक्रिया। हकीम सईद साहब से आप लोग वाकिफ हैं, यही कहे बहुत अच्छा कलाम कहते हैं और पढ़ते भी बहुत अच्छा है आप लोग, मगर तालियों में कंजूसी कर रहे हैं।
अस्सलाम वालेकुम। सदर मोहतरम, नाज़िम मुशायरा, सामाइन, देखिए मेरा कलाम एक ऐसा कलाम है जिसमें नसीहतें हैं। लोगों को ये ना समझना चाहिए कि मैं किसी के ऊपर उंगली उठा रहा हूँ या तंज कस रहा हूँ। मैं कलाम का हाँ जी जी मतलब पेश खिदमत है, तवज्जो चाहूँगा। हराम रिज़्क कमा, हराम रिज़्क कमा मत कभी बहाने से, कभी बहाने से, हराम रिज़्क कमा मत कभी बहाने से, बनेगा खून भी गंदा हराम खाने से, बनेगा खून भी गंदा हराम खाने से, हराम रिज़्क कमा मत कभी बहाने से, बहाने से, बनेगा खून भी गंदा हराम खाने से। अगला शेर समाप्त करें, तवज्जो चाहूंगा। जलील होगा तू मांगे गगर अमीरों से, मांगे गगर अमीरों से, जलील होगा तू मांगे गगर अमीरों से, मांगेगा घर अमीरों से, खुदा से मांग ले भर देगा घर खजाने से, भर देगा घर खजाने से। जलील होगा तू मांगेगा घर अमीरों से, मांगेगा घर अमीरों से, खुदा से मांग ले भर देगा घर खजाने से, भर देगा घर खजाने से। अगला शेर देखें। वही है मुस्तहिक रोज़े जज़ा शिफात का, रोज़े जज़ा शिफात का, हयात जिसकी बनी है नबी के ताने से, नबी के ताने से। शेर देखें। हलाल रिज़्क जो नामे खुदा पे देता है, नामे खुदा पे देता है, हलाल रिज़्क जो नामे खुदा पे देता है, नामे खुदा पे देता है, कभी न बरकतें उठती है उस घराने से, कभी न बरकतें उठती है उस घराने से, उस घराने से। और शेर देखें। न भेज खाली दर से तू फकीरों को, न घर से तू फकीरों को, न खाली भेज दर से तू फकीरों को, फकीरों को, बलाएं टलती है खैरात कर खजाने से, खैरात कर खजाने से। बता समाप्त करें, आखिरी शेर है। न भेज खाली दर से तू फकीरों को, दर से तू फकीरों को, बलाएं टलती है खैरात कर खजाने से, खैरात कर खजाने से। आखिरी शेर है, समाप्त करें।
नमाज उसकी रिया कारी सी लगे सही, लगे सही। नमाज उसकी रियाकारी सी लगे सही, फरेब करता है हर वक्त जो जमाने से, जो जमाने से। हराम रिज़्क़ कमा।
बहुत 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 शुक्रिया हकीम सईद साहब। ये माइक चल रहा है कि नहीं? थोड़ा सा नीचे कर दो। हाँ बता। हकीम सईद साहब के बाद आइए मैं काजिम बिन हबीब बिजनौरी साहब को दावत दूं कि सलाहकार के एडिटर भी हैं और भी मैगजीनों की जिम्मेदारियां संभालते हैं, दिल्ली में रहते हैं, यही सहसपुर से ताल्लुक़ है और चूँकि मेरे बचपन के दोस्त हैं इसलिए मैं उनके लिए शेर पढ़ सकता हूँ कि उम्मीद हूर ने सब कुछ सिखा रखा है वाइज को, उम्मीद हूर ने सब कुछ सिखा रखा है वाइज को, ये हजरत देखने में सीधे साधे भोले भाले हैं। जोरदार तालियों से आप लोग।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरे लिए फ़ख्र की बात है, मैं हाथ में लिया, मेरी आवाज़ आप तक पहुंच जाएगी इंशाअल्लाह। फ़ख्र की बात है कि मैं आज अपने उस्ताद गिरामी डॉक्टर सिराजुद्दीन नदवी साहब की सदारत में आपके सामने कलाम पेश करूंगा और मुझे एहसास है कि इस मजलिस में बहुत से अहले फ़न और उस्ताद शोरा मौजूद हैं, तो मैं इस पर बजा तौर पर फ़ख्र कर सकता हूँ। इसके साथ ही मैं इस अहले खाना जनाब अब्दुल गफ़्फ़ार दानिश नूरपुरी साहब मुबारकबाद पेश करता हूँ इस मौके पर, उनके अहले खाना को और दानिश के मामू जान को, उनके दादा जान को और पूरे खानवादे को कि अल्लाह ताला ने ये सादत नसीब की कि वो रिश्ते अज़वाज में मुंसलिक हो गए। अल्लाह ताला बरकत दे। सदर मोहतरम की इजाज़त से कुछ जो है समा खराशी आपकी करूँगा। मैं अजीज़म दानिश सल्लल्लाहु के लिए पहले क़िता पेश करता हूँ। दानिश को मुबारक हो नई ज़िंदगी की बहार, दानिश को मुबारक हो नई ज़िंदगी की बहार, दिल से निकली है दुआ फूल फले उनका प्यार। दानिश को मुबारक हो नई ज़िंदगी की बहार, दिल से निकली है दुआ फूल फले उनका प्यार। शाद आबाद रहे ये खिलता चमन, शाद आबाद रहे ये खिलता चमन, खत्म हो ना कभी इस चमन की बहार।
इसके बाद शुक्रिया, एक गज़ल आपके सामने पेश करता हूँ। मक्ता पेश खिदमत है उस्ताद गिरामी की इजाज़त, मतला सॉरी मैं मक्ता से पहले, हाँ मक्ता भी पढ़ा जाएगा इंशाअल्लाह। अपने हो या पराए लोग, नहीं, अपने हो या पराए लोग होते हैं मतलब के लोग। अपने हो या पराए लोग होते हैं मतलब के लोग। और धोखा भी दे, बस जो जैसा है वो समझ ले। एक शेर है, एक हमारे मोहसिन थे, वो शेर सुनाया करते थे, नेक ने नेक बद ने बद जाना मुझे, नेक ने नेक बद ने बद जाना मुझे, सबने अपने आईने में पहचाना मुझे। तो जो जिसके दिल को लगती है वो उसको कबूल कर ले जी। अपने हो या पराए लोग होते हैं मतलब के लोग, और धोखा भी दे जाते हैं, धोखा भी दे जाते हैं जाने और पहचाने लोग। धोखा भी दे जाते हैं जाने और पहचाने लोग। और जिनसे थी उम्मीद वफा, जिनसे थी उम्मीद वफा, कतरा के वो गुजरे लोग। शुक्रिया। जिनसे थी उम्मीद वफा, कतरा के वो गुजरे लोग। और वक्त पड़ा तो जाना है, वक्त पड़ा तो जाना है, अपने हुए बेगाने लोग। क्या वक्त पड़ा तो जाना है, अपने हुए बेगाने लोग। और मसनद पर जा बैठे, शेर देखिएगा जरा, मसनद पर जा बैठे हैं, मसनद पर जा बैठे हैं, ऐसे वैसे कितने लोग। शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। मसनद पर जा बैठे हैं, मसनद पर जा बैठे हैं, ऐसे वैसे कितने लोग। मसनद पर जा बैठे हैं, ऐसे वैसे कितने लोग। और हाकिम का फरमान हुआ, देखें हाकिम का फरमान हुआ है, मुंह पर डाले ताले लोग। हाकिम का फरमान हुआ है, मुंह पर डाले ताले लोग। और तुमने मिलना छोड़ दिया, गजल का शेर है, तुमने मिलना छोड़ दिया है, डॉक्टर साहब की नजर, तुमने मिलना छोड़ दिया है, जाने क्या समझेंगे लोग। तुमने मिलना छोड़ दिया है, जाने क्या समझेंगे लोग। और ये शेर देखिए जरा, बड़े से, दुश्मन ने तब काबू पाया, दुश्मन ने तब काबू पाया, आपस में जब बिखरे लोग। दुश्मन ने जब काबू पाया, आपस में जब बिखरे लोग। अपने हो या पराए लोग, होते हैं मतलब के लोग। और अर्थ किया है, सबने नोचे शाख से फूल, सबने नोचे शाख से फूल, अपने हो या पराए लोग। सबने नोचे शाख से फूल, अपने हो या पराए लोग। और मक्ता पेश खिदमत है, काजिम अब मिलते हैं कहाँ, काजिम अब मिलते हैं कहाँ, सीधे साधे सच्चे लोग। काजिम अब मिलते हैं कहाँ, सीधे साधे सच्चे लोग। शुक्रिया। हाँ, काजिम अब मिलते हैं कहाँ, काजिम अब मिलते हैं कहाँ, सीधे साधे सच्चे लोग, अपने हो या पराए लोग, होते हैं मतलब के।
भाई बहुत बहुत शुक्रिया काजिम बिन हबीब बिजनौरी साहब। मैंने बताया था कि मेरे बचपन के दोस्त हैं, इन्होंने जो शेर पढ़ना शुरू किया तो एक मिसराई था, तो अब्दुल गफ्फार साहब ने मेरी तरफ इशारा किया, मैंने एक्सेप्ट कर लिया क्योंकि वो मिसरा मेरे लिए था, लेकिन पूरी गज़ल दानिश नूरपुरी साहब के लिए थी। मैं दानिश नूरपुरी साहब भी यहाँ जितने लोग इस हाल में बैठे हुए हैं, अगर मौलाना सिराजुद्दीन नदवी साहब को छोड़ दिया जाए तो सबसे पुराने शनाशा और सबसे पुराने दोस्त मेरे एक साल सीनियर थे, बचपन से लेकर आज तक हर मरहले में साथ रहे, बेशुमार खूबियों के मालिक। किसी एक जहत पर भी अगर मैं बोलना शुरू करूं तो काफ़ी वक्त लगेगा। अल्लाह ताला ने कई तरह की खूबियां दी, मैनेजमेंट की, लिखने की, पढ़ने की, बोलने की, कई सलाहियतों से अल्लाह ताला ने नवाजा है। आज इनके यहाँ खुशी का मौका है, हम इनकी खुशी में शरीक हैं और मैं उन्हीं को ज़हमत दूं कि वो आए और अपने कलाम से भी हम लोगों को, ये जो सेहरा आप देख रहे थे, चार सेहरे लिखे, न जाने कितने तराने हैं अभी उसमें थे इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी में, उसके तराने लिखे, कई किताबों के मुसन्निफ, बहुत सारी खूबियों के मालिक हैं। बहरहाल जो सिराजुद्दीन नदवी साहब का शागिर्द होगा यकीनन कभी सही, लेकिन वो बहुत सारी खूबियों का मालिक होगा। इसलिए आप लोग मुझे भी तस्लीम कर लीजिए, मैं भी इन्हीं का शागिर्द हूँ।
शुक्रिया। उस्ताद मोहतरम की इजाज़त से चंद शेर, क्योंकि हम अपने मेहमान शोरा को खासा सुनना चाहते हैं। ये जो यहाँ अभी तक लोग सुना रहे हैं हमारे नूरपुर के करीम लोग, और भी अभी कुछ शोरा बाकी हैं नूरपुर के, इसलिए भी ज़रूरी है कि तारुफ हो बाहर के लोगों को नूरपुर का भी, कि नूरपुर एक इल्मी और अदबी बस्ती है, शहर है, और यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह अदब का चिराग रोशन है, और इंशाअल्लाह इसे हम सब लोग मिल कर के इस रोशनी को और मज़ीद बढ़ाएंगे, आगे बढ़ाएंगे, अपना लहू लगाएंगे इसमें। चंद अशार सुन लीजिए इस मौके पर। हालांकि मैं तो मेज़बान हूँ, मुझे कोई ज़हमत न देनी चाहिए थी, लेकिन चलिए इनका हुक्म है हमारे दोस्त हामिद साहब का।
मेजबानी करता है।
एक मतला समाप्त करें। गुलिस्तां पर ख़ज़ां छाई हुई मालूम होती है, गुलिस्तां पर खज़ां छाई हुई मालूम होती है, हर एक चेहरे पे जब पज़मुर्दगी मालूम होती है, हर एक चेहरे पे जब पज़मुर्दगी मालूम होती है, गुलिस्तां पर खज़ां छाई हुई मालूम होती है। फिर देखें, ज़बां पर हर घड़ी चर्चा, ज़ुबां पर हर घड़ी चर्चा, गली में हर घड़ी फेरे, ज़ुबां पर हर घड़ी चर्चा, गली में हर घड़ी फेरे, इसी से आपकी दीवानगी मालूम होती है, इसी से आपकी दीवानगी मालूम होती है। और शेर देखें, ये कैसी मैं है, कैसा जाम है, कैसा है मैं खाना, ये कैसी मैं है, कैसा जाम है, कैसा है मैं खाना, भला नोशी है फिर भी तशनगी मालूम होती है, भला नोशी है फिर भी तशनगी मालूम होती है। और देखें, अजब अंदाज के फानूस हैं तहजीब मगरिब के, अजब अंदाज के फानूस हैं तहजीब मगरिब के, चरागा हो रहा है तीरगी मालूम होती है, चरागा हो रहा है, अजब अंदाज के फानूस हैं तहजीब मगरिब के, चरागा हो रहा है तीरगी मालूम होती है। और तेरी यादों का गुलदस्ता सफर में साथ रखता हूँ, तेरी यादों का गुलदस्ता सफर में साथ रखता हूँ, दयारे गैर में भी दिलकशी मालूम होती है, दयारे गैर में भी दिलकशी मालूम होती है। और शेर देखें, तुझे सोहबत मयस्सर है किसी उर्दू के शायर की, तुझे सोहबत मयस्सर है किसी उर्दू के शायर की, तेरे लहजे में जो शाइस्तगी मालूम होती है, तुझे सोहबत मयस्सर है, जज़ाकल्लाह, तुझे सोहबत मयस्सर है किसी उर्दू के शायर की, तेरे लहजे में जो शाइस्तगी मालूम होती है। और एक शेर देखें उर्दू ज़ुबान के ताल्लुक से, बस इतनी दूर हैं उर्दू से हमारे दौर के बच्चे, हैं इतनी दूर उर्दू से हमारे दौर के बच्चे कि उर्दू भी उन्हें फारसी मालूम होती है। इतनी दूर उर्दू से हमारे दौर के बच्चे कि उर्दू भी उन्हें फारसी मालूम होती है। और हामिद मियाँ ने पूरी गज़ल मेरे नाम की थी, मक्ता समाअत फरमाएं, किसी ने कर दिया है उनको दानिश बदगुमा मुझसे, किसी ने कर दिया है उनको दानिश बदगुमा मुझसे, मेरी हर बात उनको दिल लगी मालूम होती है। किसी ने कर दिया है उनको दानिश बदगुमा मुझसे, मेरी हर बात उनको दिल लगी मालूम होती है। ज़बां पर तस्करे, ज़बां पर हर घड़ी, ज़बां पर तस्करे अग़यार के, दूसरी गज़ल है।
ज़बां पर तज़किरे अग़यार के हैं, अग़यार के ही रहते हैं हरदम। ज़बां पर तज़किरे अग़यार के ही रहते हैं हरदम, मोहब्बत में हमारी कुछ कमी मालूम होती है। जज़ाकल्लाह, काफी ज़हमत।
वक्त होता तो यकीनन आपको भी और दूसरे लोगों को भी और सुना जाता। बहुत अच्छा कलाम आपने पेश किया और ये आप भूल गए कि मैंने ही सबसे पहले ये शेर पढ़ा था कि तू गैरों के कहने से क्यों बदगुमा है, जो तेरा ज़िया है वो मेरा ज़िया है। या मैं ये भी कह सकता हूँ कि हमें हद्द अदब ने मार डाला, हमें हद्द अदब ने मार डाला कि दुश्मन उम्र में हमसे बड़ा था। मेरे सच्चे दलाइल बेअसर थे, वो अपने झूठ पर ऐसे अड़ा था। बहरहाल गुफ्तगू लंबी हो जाएगी, मैं नहीं चाहता। मैं मास्टर हाशिम वसीरी साहब को, जो उस्ताद शायर है, आप लोग सब जानते हैं, जोरदार तालियों से इस्तकबाल कर दीजिए।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम। सदर मोहतरम की इजाज़त चाहते हुए बिना किसी तमहीद के अपना काम शुरू करता हूँ। एक मतला और एक शेर कहता हूँ कि अपनी शुजाअत अपने तीर कमान पे भी, अपनी शुजाअत अपने तीर कमान पे भी, उसने कसीदे लिखे अपनी शान पे भी। अपनी शुजाअत अपने तीर कमान पे भी, उसने कसीदे लिखे अपनी शान पे भी। और मेहनत किसको कहते हैं मालूम नहीं, मेहनत किसको कहते हैं मालूम नहीं, दावेदारी खेत पे भी खलियान पे भी, दावेदारी खेत पे भी खलियान पे भी। और एक मतलब और एक शेर हाजिर खिदमत कहता हूँ कि जमाना तार से ईमेल तक तो आ पहुंचा, जमाना तार से ईमेल तक तो आ पहुंचा, अकेलेपन की अजियत का गिला कैसा, अकेलेपन की अजियत का गिला कैसा। और तेरे खुतूत की रानाइयों में गुम होकर हमारी आंख से अश्कों का सिलसिला कैसा। और मतलब हाजिर खिदमत मोहतरम पेश करता हूं कि मछली फिर भी तड़प रही है हालांकि है पानी में, मछली फिर भी तड़प रही है हालांकि है पानी में, जाने कितना जहर मिला है दरियाओं के पानी में। मछली फिर भी तड़प रही है हालांकि है पानी में, जाने कितना जहर मिला है दरियाओं के पानी में। और शेर हाजिर खिदमत के उसने जब परवाज की ठानी रुखसत ली घर वालों से, उसने जब परवाज़ की ठानी, रुखसत ली घर वालों से, माँ की ममता छलक पड़ी थी आंख से बहते पानी में। माँ की ममता छलक पड़ी थी आंख से बहते पानी में। और शेर हाजिर खिदमत के जादू टोना करने वालों की भी अपनी खूबी है, जादू टोना करने वालों की भी अपनी खूबी है, जाने क्या क्या रोग भगाएं एक जरा से पानी में, जाने क्या क्या रोग भगाएं एक जरा से पानी में। और शेर हाजिर खिदमत के दिल का मैल नहीं धुलता है धोखा देने वालों के, दिल का मैल नहीं धुलता है धोखा देने वालों के, गोते चाहे लाख लगा लें गंगा जी के पानी में। शुक्रिया। नमूना कलाम पेश।
बहुत बहुत शुक्रिया हाशिम भाई। आइए चरण सिंह अजीज साहब को सुना जाए। बहुत अच्छे शायर हैं चरण सिंह साहब और गुरु चरण सिंह साहब। मुझे चरण सिंह बशर का ये शेर याद आ रहा है कि सर उठा के मत चलिए आज के ज़माने में, सर उठा के मत चलिए आज के ज़माने में, जान जान जाती रहती है हौसला दिखाने में। जोरदार तालियों से आप लोग।
नहीं नहीं, चलो हो जाने दो, टाइट कर दे बेटे इसको। सबसे पहले अंग्रेजी नववर्ष की आपको मुबारकबाद, और दानिश की शादी के लिए भी मैं गफ्फार साहब को और पूरे परिवार को मुबारकबाद देना चाहूँगा। डाइस पर जी जी शुक्रिया। और सभी को मैं तो मुबारकबाद देना चाहूँगा जितने भी मेहमान आए हुए हैं। डाइस पर बहुत ही मोतबर शख्सियत तशरीफ फरमा है और मैं तो उर्दू का तालिब इल्म हूँ। सदर साहब से इजाज़त चाहूँगा बिना किसी तमहीद के एक कथा। आज का इंसान संभलता क्यों नहीं, आज का इंसान संभलता क्यों नहीं, वक्त के सांचे में ढलता क्यों नहीं। आज का इंसान संभलता क्यों नहीं, वक्त के सांचे में ढलता क्यों नहीं। दूसरों की खुश नसीबी देखकर, दूसरों की खुश नसीबी देखकर दिल हमारा अब बहलता क्यों नहीं।
आज का इंसान संभलता क्यों नहीं, वक्त के सांचे में ढलता क्यों नहीं। दूसरों की खुश नसीबी देखकर दिल हमारा अब बहलता क्यों नहीं। और एक कथा और आप सबकी तवज्जो चाहूंगा। क्यों आंसू आंख से बहते हैं, ने तुम समझो ने हम समझे। रियाज साहब, हासिम साहब, आप सबकी तवज्जो। क्यों आंसू आंख से बहते हैं, ने तुम समझो ने हम समझे। खुशी से दर्द को सहते हैं, ने तुम समझो ने हम समझे। क्यों आंसू आंख से बहते हैं, ने तुम समझो ने हम समझे। खुशी से दर्द को सहते हैं, ने तुम समझो ने हम समझे। मोहब्बत वो समंदर है, नहीं साहिल कोई जिसका। मोहब्बत वो समंदर है, नहीं साहिल कोई जिसका। मोहब्बत किसको कहते हैं, ने तुम समझो ने हम समझे। मोहब्बत किसको कहते हैं, ने तुम। एक मतला और चंद अशार। वो जिस दिन से हमसे खफा हो गए हैं, वो जिस दिन से हमसे खफा हो गए हैं, ये दिन रात सब बेमजा हो गए हैं। वो जिस दिन से हमसे, वो जिस दिन से हमसे खफा हो गए हैं, वो जिस दिन से हमसे खफा हो गए हैं, ये दिन रात सब बेमजा हो गए हैं। वो जिस दिन से हमसे, मैं इस वास्ते रह गया हूँ अकेला, मैं इस वास्ते रह गया हूँ अकेला, मेरे दोस्त सब पारसा हो गए। दिल से हम, मैं इस वास्ते रह गया हूँ अकेला, मैं इस वास्ते रह गया हूँ अकेला, मेरे दोस्त सब पारसा हो गए।
वो जिस दिन से हमसे। और ये शेर पे आपकी तवज्जो चाहूंगा। हमें बेवफाओं से शिकवा नहीं है, हमें बेवफाओं से शिकवा नहीं कुछ, के अहले वफा बेवफा हो गए। वो जिस दिन से हमसे खफा हो गए हैं, ये दिन रात सब बेमजा हो गए हैं। वो जिस दिन से हमसे खुदा तू ही करना हिफाजत हमारी, खुदा तू ही करना हिफाजत हमारी, के अब राह जन रहनुमा हो गए। जिस दिन से हमसे खुदा तू ही करना हिफाजत हमारी, खुदा तू ही करना हिफाजत हमारी, के अब राह जन रहनुमा हो गए हैं। वो जिस दिन से हमसे, और जिन्हें मैंने बचपन में पाला परोसा, जिन्हें मैंने बचपन में पाला परोसा, बड़े हो गए तो जुदा हो गए हैं। जिस दिन से हमसे खफा हो गए हैं, ये दिन रात सब बेमजा हो गए हैं। वो जिस दिन से हम, और ये शेर भी आप सबकी तवज्जो चाहूंगा। हमारी तो औकात कुछ भी नहीं है, हमारी तो औकात कुछ भी नहीं है, सिकंदर के जैसे फना हो गए। हमारी तो औकात कुछ भी नहीं है, सिकंदर के जैसे फना हो गए हैं। वो जिस दिन से हमसे। और ये गजल का आखिरी शेर। तकब्बुर टपकता है बातों से उसकी, तकब्बुर टपकता है बातों से उनकी, कई लोग जैसे खुदा हो गए हैं। जिस दिन से हमसे, मेरे साथ, तकब्बुर टपक, शुक्रिया साहब, रियाज साहब की मेरे को दाद मिली है और आसिफ साहब की बहुत बहुत शुक्रिया। तकब्बुर टपकता है बातों से उनकी, तकब्बुर टपकता है बातों से उनकी, कई लोग जैसे खुदा हो गए हैं, वो जिस दिन से हम। शुक्रिया साहब, बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया गुरु चरण सिंह अजीज साहब, वाकई बहुत अच्छा कलाम भी था। हमारी तो औकात कुछ भी नहीं है, सिकंदर के जैसे फना हो गए। और खुमार बारबंकी, जिनका मैं बचपन से ही फैन हूँ और मैं उनकी मनो एक्टिंग किया करता था, एक शेर खुमार साहब का सुना देता हूँ कि खुमारे बलानो तू और तो तुझे ज़ाहिदों नजर। आइए अली अकरम साहब को मैं दावत दूँ, बहुत अच्छा कलाम पढ़ते हैं। इस शेर के साथ कि बस्ती में है वो सन्नाटा जंगल मात लगे, बस्ती में है वो सन्नाटा जंगल मात लगे, शाम ढले भी घर पहुंचूं तो आधी रात लगे। और खत्मे दिल की बातें लिखना अच्छी बात नहीं, घर में कितने लोग हैं जाने किसके हाथ लगे। जोरदार तालियों से आप लोग।
चल रहा है। अस्सलाम वालेकुम। अपनी बात रखने से पहले मोहतरम जनाब अब्दुल गफ़्फ़ार दानिश साहब को और उनके साहिबजादे दानिश साहब को उनके शादी के मौके पर बहुत बहुत मुबारकबाद, और मुबारकबाद इस बात की भी कि उन्होंने इस शादी के प्रोग्राम में एक अदबी प्रोग्राम रखा। ये उनके बासलीका और बाअदब होने की। सदर मोहतरम से यह चाहते हुए एक ताज़ा गज़ल के चंद अशार मतलब यूँ कहता हूँ कि बहुत से राज हैं उसके रईस होने में, बहुत से राज हैं उसके रईस होने में, ज़मीर बेचा है 19 से 20 होने में।
बहुत से राज हैं उसके रईस होने में, ज़मीर बेचा है 19 से 20 होने में। और ये शेर भी हाजिर खिदमत के, किसी ने तोड़ा कलमदान अपने बच्चों का, किसी ने तोड़ा कलमदान अपने बच्चों का, किसी को लुत्फ यतीमों की फीस होने में। किसी ने तोड़ा कलमदान अपने बच्चों का, किसी को लुत्फ यतीमों की फीस होने में। और अभी तो काफिला है नींद के गुबार में गुम, अभी तो काफिला है नींद के गुबार में गुम, जरस को वक्त लगेगा जरीस होने में। अभी तो काफिला है नींद के गुबार में गुम, जरस को वक्त लगेगा जरीस होने में। और ये शेर बतौर खास के ये आसमान कई रंग बदलता रहता है, ये आसमान कई रंग बदलता रहता है, खुशी को पल नहीं लगता है टीस होने में। ये आसमान कई रंग बदलता रहता है, खुशी को पल नहीं लगता है टीस होने में। और जो फर्क होता है शायद उसे नहीं मालूम, जो फर्क होता है शायद उसे नहीं मालूम, नफीस होने में, नफ्से नफीस होने में। जो फर्क होता है शायद, जो फर्क होता है शायद उसे नहीं मालूम, नफीस होने में, नफ्से नफीस होने में। और फिसलती जाती है मुट्ठी से रेत जीवन की, फिसलती जाती है मुट्ठी से रेत जीवन की, लगे है वक्त क्या पहली को 30 होने में। फिसलती जाती है मुट्ठी से रेत जीवन की, लगे है वक्त क्या पहली को 30 होने में। और तेरे शुक्रिया बहुत बहुत।
बहुत बहुत शुक्रिया अली अकरम साहब। आगे के कुछ लोग अगर बैठ जाएं तो पीछे जो खवातीन सुन रही हैं वो भी सुन सकती हैं। थोड़ा सा आगे आगे खिसक जाइए, आप लोग जगह बना लीजिए, बैठ भी जाएंगे। आ जाइए थोड़ा सा आगे आगे आ जाइए। रियाज भाई है अभी जगह, आप लोग थोड़ा सा आ जाइए, पीछे लोग बैठ जाएंगे।
अभी अली अकरम साहब अपना बहुत खूबसूरत कलाम पढ़ रहे थे। आइए दोस्तों, मैं एक कता पढ़ता हूँ, किसी मरहूम शायर की यकीनन आपको याद आएगी और उस कता पढ़ने से भी आप लोग समझ जाएंगे कि मैंने कता क्यों पढ़ा है।
सकता था एक शायर आज़म की शेर में, सकता था एक शायर आज़म की शेर में, ये देखकर तो मैं भी ताज्जुब में पड़ गया। पूछा जो माजरा तो कहने लगे वो ये, सर्दी बड़ी शदीद थी मिसरा सुकड़ गया।
दोस्तों, इकलौते शायर मेरी फहरिस्त में तंज़ व मज़ाह के नसीम दिलकश साहब, मैं चाहता हूँ कि वो आए और अपना कलाम पेश करें। जब तक वो स्टेज पर आ रहे हैं तब तक तालियों से आप लोग उनका इस्तकबाल कर दीजिए। यही नूरपुर के हैं, बहुत अच्छा कलाम आपका है और मैंने सुना भी है आपको। आइए जरा एक दफा और तालियां आप लोग बजा दीजिए। काम कर रहा है।
अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं मुबारकबाद देता हूँ जनाब अब्दुल गफ्फार साहब के यहाँ शादी है, गफ्फार साहब को भी और दानिश साहब को भी, और ये खूब फूले फले और लड़के के हौसले बुलंद रहें, कामयाब रहें। क्योंकि मुझे एक शेर याद आ गया शादी के बाद का कि शेरों की शादी थी, बड़ी धूमधाम थी। अब इत्तेफाक से वह एक चूहा आ गया शेरों के बीच। अब उसे पकड़ के एक ने कहा भाई तू पाया ये शेरों की शादी है। दूल्हा ने कहा इधर लाओ। उसने कहा दूल्हा ने तुझे पता नहीं था मेरी शादी है, तू कैसा है? बोला गलती हो गई, शादी से पहले मैं भी शेर ही था। खैर सदर मोहतरम की नाज़िम साहब की इजाज़त से मुझे कुछ हंसने हंसाने की आदत पहले से ही थी, लोगों को हंसाता था। उम्र मेरी ज़्यादा है, शायर में बहुत नया हूँ, जो कुछ भी लिखा वो हसन साहब की देन है। क्या तुम लोगों को हंसाते हो जहाँ भी खड़े होते हो, तुम मिज़ा के शेर कहने शुरू कर दो। तो मैंने हिम्मत की, तो मैं सदर मोहतरम की इजाज़त से कुछ सुनाना चाहता हूँ। शायराना मिजाज रखता हूँ, शायराना मिजाज रखता हूँ, शायराना मिजाज रखता हूँ, एक दिन का अनाज रखता हूँ।
शायराना मिजाज रखता हूँ, एक दिन का अनाज रखता हूँ। केला छूते ही हो गया नजला, केला छूते ही हो गया नजला, केला छूते ही हो गया नजला, इतना नाजुक मिजाज रखता हूँ। और गजल के और दो तीन शेर। मैं वो महफिल में तो लंबी हाँकता है, गौर से सुनो, वो महफिल में तो लंबी हाँकता है, वो महफिल में तो लंबी हाँकता है, मगर बीवी से थर थर कांपता है। वो महफिल में तो लंबी हाँकता है, मगर बीवी से थर थर कांपता है। नहीं दरवाजा जिसके घर में कोई, नहीं दरवाजा जिसके घर में कोई, पराई खिड़कियों में झांकता है। और एक कथा पेश कर रहा हूं। गोरे की और काले की पहचान मिटा दी, गोरे की और काले की पहचान मिटा दी, गोरे की और काले की पहचान मिटा दी, मेकअप ने आज हुस्न की यूं शान घटा दी। गोरे की और काले की पहचान मिटा दी, मेकअप ने आज हुस्न की यूं शान घटा दी। एक नौजवान इसी तरह झांसे में आ गया, एक नौजवान इस तरह झांसे में आ गया, गोरी समझ के काली पर ही जान लुटा दी। और एक दूसरा और, करते हैं तारीफ वो भी अपने दस्तरखान की, करते हैं तारीफ वो भी अपने दस्तरखान की, जिनके घर होती नहीं आमद कभी मेहमान की। करते हैं तारीफ वो भी अपने दस्तरखान की, जिनके घर होती नहीं आमद कभी मेहमान की। है गरीबों के मसीहा, है गरीबों के मसीहा, है गरीबों के मसीहा, जेब को छूते नहीं, है गरीबों के मसीहा, जेब को छूते नहीं, लफ्जी जंग हो तो लगा देते हैं बाजी जान की।
और गजल के 2-3 शेर और हैं। अभी अमेरिका के सदर में और औरत में ठन गई थी, पिछले 5-7 साल हो गए, तो सदर साहब को औरत से झुकना पड़ा। तो उस पर मैंने कुछ कहा था कि जिसकी दुनिया पे हुक्मरानी है, जिसकी दुनिया पे हुक्मरानी है, जिसकी दुनिया पे हुक्मरानी है, उसने बीवी से हार मानी है। जिसकी दुनिया पे हुक्मरानी है उसने बीवी से हार मानी है। और जिस पे बीवी की हुक्मरानी है, जिस पे बीवी की हुक्मरानी है, उस पर आफत जरूर आनी है। जिसकी दुनिया पर हुक्मरानी है उसने बीवी से हार मानी है, और जिस पे बीवी की हुक्मरानी है उस पर आफत जरूर आनी है। घर में खाना बना रहे हैं मियाँ, घर में खाना बना रहे हैं मियाँ, और बाजार में जनानी है। और मेरी बीवी का इंतकाल हुए हुए 4 साल लगभग हो गए। जब उनका इंतकाल हो गया तो मैंने सोचा दूसरी बीवी करूं, लेकिन जिससे भी सुना पूछा उसने एक नई बात बोला, यार ये तो सब अपनी अपनी सुना रहे। एक ने जब सुनाया तो उस समय मैंने कुछ नहीं, वो ये समझ रहा था मोहब्बत खरीद ली बुढ़ापे में बीवी, वो ये समझ रहा था मोहब्बत खरीद ली, उसको पता नहीं था कि आफत खरीद ली। वो ये समझ रहा था मोहब्बत खरीद ली, उसको पता नहीं था कि आफत खरीद ली। घर बार बिक गया सभी सामान लुट गया, घर बार बिक गया सभी सामान लुट गया, बूढ़े ने बीवी करके मुसीबत खरीद ली। बहुत शुक्रिया। अच्छा अच्छा, हाँ, अच्छा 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 अच्छा।
बाकी हिसाब जाके हुआ है।
इज्जत को खानदान की, इज्जत को खानदान की खतरे में डाल के, इज्जत को खानदान की खतरे में डाल के घर में घुसा था उसके बहुत देखभाल के।
इज्जत को खानदान की खतरे में डाल के, घर में घुसा था उसके बहुत देखभाल के। पहले तो लात घुसे पड़े उसके बाद फिर, पहले तो लात घुसे पड़े उसके बाद फिर, पूरा हिसाब जाके हुआ कोतवाल के। आज का एक और आखिरी शेर है। आज के दौर का जो झूठा है, आज के दौर का जो झूठा है, सबसे मजबूत उसका खूंटा है। आज के दौर का जो झूठा है, सबसे मजबूत उसका खूंटा है। दावा करता है पारसाई का, दावा करता है पारसाई का, जिसने दुनिया का माल लूटा है। शुक्रिया।
हकीम भी हैं साहब और उनके भाई ने भी पढ़ा है हकीम साहब।
नसीम दिलकश साहब अपना कलाम पेश कर रहे थे। दोस्तों, मुशायरा सही टाइम पर चल रहा है और इंशाअल्लाह बहुत मोतबर शोरा बाकी हैं। मोतबर तो वो पहले वाले भी थे, लेकिन थोड़ी सी फहरिस्त और बची हुई, चूँकि तंज़ो मज़ाह का माहौल था तो इसलिए थोड़ा सा बीच में मैं भी हायल हो जाऊं ताकि आने वाले शायर के लिए माहौल तैयार हो जाए। आप लोग जैसा कि जानते हैं कि अजीज़ी मोहम्मद दानिश नदवी सल्लल्लाहु के अक़द मसनून के मौके पर यह अदबी शाम मनाई जा रही है, जो किसी आलमी मुशायरे से कम नहीं है। अब्दुल गफ़्फ़ार दानिश नूरपुरी साहब जो इसके कन्वीनर भी हैं और जो आज के मेज़बान भी हैं, Ashraf Ali Bastavi साहब जो मारूफ सहाफ़ी भी है, बहुत अच्छी किताब अभी कारपोरेट मीडिया करके आई है, जिसकी बहुत पज़ीराई ना सिर्फ हिंदुस्तान में हुई बल्कि हिंदुस्तान से बाहर भी हुई। एशिया टाइम्स के वो डायरेक्टर, मालिक, ऑनर सब कुछ है और आज ये प्रोग्राम लाइव कर रहे हैं। मैं अभी नसीम दिलकश साहब ने ये शेर पढ़ा था कि शायराना मिजाज रखता हूँ, एक दिन का अनाज रखता हूँ, और ख़ुद हकीम भी है। अब ये तो नहीं मालूम कि इन्हीं के पास वो साहब पहुँचे थे किसी दूसरे हकीम के पास। एक साहब गए, उन्होंने कहा कि कई दिन से इजाबत नहीं हुई है, लैट्रिन नहीं हुई है, तो उन्होंने कुछ पुड़िया दी और कहा कि खा के आओ। वो अगले दिन पहुंचे कि भाई कुछ नहीं हुआ, फिर उन्होंने कुछ हकीम साहब ने पुड़िया दी। जब वो तीसरे दिन भी पहुंचे तो उन्होंने कहा भाई पहले ये बताओ तुम करते क्या हो? कहने लगे साहब मैं शायर हूँ। कहने लगे तो ये 10 रुपए लो, पहले खाना तो खा लो। तो दिलकश साहब के बाद रूबा बिजनौरी एक बहुत उभरता हुआ और बहुत मोतबर नाम हमारे मुशायरों की दुनिया में है। इन जैसे नौजवानों के बारे में वसूख के साथ ये शेर पढ़ा जा सकता है कि कह दो मीरो गालिब से हम भी शेर कहते हैं, कह दो मीरो गालिब से हम भी शेर कहते हैं, वो सदी तुम्हारी थी ये सदी हमारी है। जोरदार तालियों से रूबा बिजनौरी साहब का।
सामाईन हज़रात आदाब। इख्तिसार का हुक्म है और बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ जनाब राजीव रियाज प्रतापगढ़ी का, जिन्होंने खाकसार को याद किया। बिला किसी तमहीद के चंद मिसरे आपकी समातों के हवाले मुलाहिज़ा फरमाइए ज़रा। अर्ज़ किया है कि प्यार, खुलूसो उनसो मोहब्बत क्या क्या तोहफे लाया था। प्यार, खुलूसो उनसो मोहब्बत क्या क्या तोहफे लाया था। अपनी सादा लोही से खुद मैंने धोखा खाया था। और मिलने की ख्वाहिश थी तुझसे मिलके मगर अफसोस हुआ, मैं तो तेरे घर तुझको इंसान समझ कर आया था। बहुत बहुत नवाज। मैं तो तेरे घर तुझको इंसान समझ कर आया था। और हज़रात, और गज़ल का मतलब आप हज़रात के समातों के हवाले मतलब अर्ज किया है कि बाहों में तेरी हिजर की एक शब गुजार ने, बाहों में तेरी हिजर की एक शब गुजार ने, मैं आ गया हूँ काकुले दौरान सवार ने। बाहों में तेरी हिजर की एक शब गुजार ने, मैं आ गया हूँ काकुले दौरान सवार ने। आंखों में फिर रहा है नशे मन जला हुआ, आंखों में फिर रहा है नशे मन जला हुआ, बर्बाद कर दिया मुझे फसले बहार ने, बर्बाद कर दिया मुझे फसले बहार ने। और देखा जो मेरा हाल तो लहजे बदल गए, देखा जो मेरा हाल तो लहजे बदल गए, पूछा ही नहीं हाल किसी गम गुसार ने, पूछा ही नहीं हाल किसी गम गुसार ने। और हज़रात, उर्दू के हवाले से मैं आपको चंद अशार और सुनाना चाहता हूँ। मतलब अर्ज किया है कि जब तुझे बोलनी उर्दू ही नहीं आती है, जब तुझे बोलनी उर्दू ही नहीं आती है, इसलिए लहजे से खुशबू नहीं आती है। बहुत बहुत नवाजिश में नवाजिश, बहुत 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 नवाजिश। जब तुझे बोलनी उर्दू ही नहीं आती है, जब तुझे बोलनी उर्दू ही नहीं आती है, इसलिए लहजे से खुशबू ही नहीं आती है। और जरा शेर देखिए गजल का। कितनी रुत आई गई कितने जमाने बदले, कितनी रुत आई गई कितने जमाने बदले, जिंदगी तू है मगर तू ही नहीं आती है, जिंदगी तू है मगर तू ही नहीं आती है। धूप से कर ली है जिस दिन से दोस्ती मैंने, धूप से कर ली है जिस दिन से दोस्ती मैंने, धूप से कर ली है जिस दिन से दोस्ती मैंने, अब किसी समत नजर लू ही नहीं आती है, अब किसी समत नजर लू ही नहीं आती है। हजरात अगर आप इजाजत दें तो मनकबत के चंद अशार आपकी समातों के हवाले कर दूं। बहुत बहुत शुक्रिया। हजरात मनकबत के चंद अशार जरा बतौर ख़ास आप के लिए। हाथों में हुरमला लई के तीर देखकर, हाथों में हुरमला लई के तीर देखकर, झूले से उतरे हंस के ये बेशीर देखकर, झूले से उतरे हंस के ये बेशीर देखकर, और दश्ते बला में जोशे शुजाअत से भर गया। जनाब, दश्ते बला में जोशे शुजाअत से भर गया, बीमार अपने पांव की जंजीर देखकर, दश्ते बला में जोशे शुजाअत से भर गया बीमार अपने पांव की जंजीर देखकर। अकबर की एक झलक से ही मसरूर हो गए, अकबर की एक झलक से ही मसरूर हो गए शब्बीर अपने नाना की तस्वीर देखकर। अकबर की एक झलक से ही मसरूर हो गए शब्बीर अपने नाना की तस्वीर देखकर। वो तख्ते यजीद लर्जा बरंदाम हो गया, तख्ते यजीद लर्जा बरंदाम हो गया अज़्मे जनाबे ज़ैनबे दिलगीर देखकर, अज़्मे जनाबे ज़ैनबे दिलगीर के देखकर। बहुत बहुत नवाजिश।
बहुत बहुत शुक्रिया रूबा बिजनौरी साहब का। आइए दोस्तों, रियाज हनफी साहब जो अभी खुद कह रहे थे कि उनकी उस्ताद शायर मानते हैं, खुद उस्ताद शायर हैं, दूर दूर तक शोहरतें हैं इनकी और बहुत अच्छा कलाम पढ़ते हैं। और चूँकि बिजनौर में अल्लाह ताला ने ऐसी ऐसी शख्सियात को पैदा किया जो एक बड़ी तवील फहरिस्त है, हिफ्ज़ुर रहमान साहब, कुर्रतुल ऐन हैदर, सैयद सर से, बहुत एक लंबी फहरिस्त है। उसी में डॉक्टर मौलाना सिराजुद्दीन नदवी साहब भी, रियाज हनीफी साहब भी। मैं निहायत अदब व एहतराम के साथ दावत देता हूँ रियाज हनीफी साहब को कि जब ज़हन तरन्नुम तपता है एहसास के शोलों में पहलो, तब जाके कहीं ए जाने गज़ल एक शेर गज़ल का होता है। जोरदार तालियों से आप लोग रियाज हनीफी साहब का इस्तकबाल करें।
बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बतें। सदर मोहतरम की इजाज़त चाहते हुए और जनाब अब्दुल गफ़्फ़ार साहब को इस शादी के मुबारक मौके पर और इस खूबसूरत महफिल के इनेकाद पर मुबारकबाद पेश करते हुए एक शेर पढ़ता हूँ। कहा है कि उसे दुश्मन भी अच्छे लग रहे थे। सर शेर देखें, उसे दुश्मन भी अच्छे लग रहे थे, मेरी आंखों से देखा जा रहा था। उसे दुश्मन भी अच्छे लग रहे थे, उसे दुश्मन भी अच्छे लग रहे थे, मेरी आंखों से देखा जा रहा था। और एक बदला समाप्त फरमाइए, कहा है कि बस यही सोच के हर फिक्र ने दम तोड़ दिया, बस यही सोच के हर फिक्र ने दम तोड़ दिया, उसने क्या बात लिखी थी कि कलम तोड़ दिया। बस यही सोच के, बस यही सोच के हर फिक्र ने दम तोड़ दिया, उसने क्या बात लिखी थी कि कलम तोड़ दिया। चलिए दो चार शेर और सुना देता हूं। काहे के जमा हुए हैं लड़कपन से गम उठाते हुए, जमा हुए हैं लड़कपन से गम उठाते हुए, सो देखता भी हमें कौन मुस्कुराते हुए। जमा हुए हैं लड़कपन से गम उठाते हुए, सो देखता भी हमें कौन मुस्कुराते हुए। और शेर देखें, कहा है कि मेरा वजूद खटकता है बुत परस्तों को, मेरा वजूद खटकता है बुत परस्तों को, मैं मारा जाऊंगा सजदे में सर झुकाते हुए। मेरा वजूद खटकता है बुत परस्तों को, मैं मारा जाऊंगा सजदे में सर झुकाते हुए। और दो चार शेर सुन लीजिएगा। कहा है कि जब तक समंदरों पे, भाई खबीर साहब थोड़ा तवज्जो चाहता हूं, जब तक समंदरों पे इजारा नहीं हुआ, जब तक समंदरों पे इजारा नहीं हुआ, बादल भी कोई दोस्त हमारा नहीं हुआ, बादल भी कोई दोस्त हमारा नहीं हुआ। और शेर सुने के इतने बढ़ा लिए थे किसी आदमी ने खर्च, इतने इतने बढ़ा लिए थे किसी आदमी ने खर्च, ईमान बेच कर भी गुजारा नहीं हुआ। इतने बढ़ा लिए थे, इतने बढ़ा लिए थे, इतने बढ़ा लिए थे किसी आदमी ने खर्च, ईमान बेच कर भी गुजारा नहीं हुआ। और शेर देखें कि हम आफताबे नौ को ज़मीं पर उतारते, डॉक्टर साहब ये शेर आपकी नजर है, समाअत फरमाइए। कहता हूं कि हम आफताबे नौ को जमी पर उतारते, तेरी तरफ से कोई इशारा नहीं हुआ। हम आफताबे नौ को जमी पर उतारते, तेरी तरफ से कोई इशारा नहीं हुआ। और एक बहुत सादा सा शेर समाअत फरमाए, कहता हूं कि फिर तुम भी तो यार दिल से किसी के नहीं हुए, तुम भी तो यार दिल से किसी के नहीं हुए, फिर क्या हुआ जो कोई तुम्हारा नहीं हुआ। तुम भी तो यार दिल से किसी के नहीं हुए, फिर क्या हुआ जो कोई तुम्हारा नहीं हुआ। एक गजल के दो तीन शेर और सुन लीजिए। कहता हूं कि शिद्दत से इंतजार किसी ने नहीं किया। सदर मोहतरम, शिद्दत से इंतजार किसी ने नहीं किया, माँ तेरे जैसा प्यार किसी ने नहीं किया। शिद्दत से इंतजार, शिद्दत से इंतजार किसी ने नहीं किया, माँ तेरे जैसा प्यार किसी ने नहीं किया। और कहा है कि दो चार दिन तो झूठ के सिक्के बहुत चले, दो चार दिन तो झूठ के सिक्के बहुत चले, फिर उसका एतबार किसी ने नहीं किया, फिर उसका एतबार किसी ने नहीं किया। और शेर सुने कि जलते हुए चराग की लौ काट दी गई, जलते हुए चराग की लौ काट दी गई, सूरज के सर पे वार किसी ने नहीं किया, सूरज के सर पे वार किसी ने नहीं किया। चलिए अब मैं एक ताज़ा गज़ल अभी जो मैंने पिछले हफ्ते फेसबुक पे डाली थी, वो उसका सुनाना ज़रूरी समझता हूँ। दो चार शेर कुछ लोगों ने उसके चर्बे भी किए हैं, कुछ कर भी रहे हैं, तो ज़रूरी है सुनाना उस गज़ल का। कहा है कि शुमार क्या हुआ उसका रईस लोगों में, मतलब देखें मोहतरम, शुमार क्या हुआ उसका रईस लोगों में, तमाम लोग हैं शामिल जलीस लोगों में, तमाम लोग हैं शामिल जलीस लोगों। जलीस के मायने हैं रफीक के, साथी के। तो अब समझ में आ जाएगा शेर के शुमार क्या हुआ उसका रईस लोगों में, तमाम लोग हैं शामिल जलीस लोगों में। और शेर देखें कि हमारी जेब कहाँ इतनी देर करती है। सर शेर देखें, हमारी जेब कहाँ इतनी देर करती है किसी गरीब के बच्चे की फीस होने में। हमारी जेब कहाँ इतनी देर करती है किसी गरीब के बच्चे की फीस होने में। और शेर कहा है, समाअत फरमाए कि अभी तो की है शुरुआते मरसिया गोई, अभी तो की है शुरुआत मरसिया गोई, हजार साल लगेंगे अनीस होने में। अभी तो की है शुरुआत मरसिया गोई, हजार साल लगेंगे अनीस होने में, हजार साल लगेंगे अनीस होने में। और शेर सुने के सिवाय खुद के कोई दूसरा नहीं सुनता। देखिए ये वो शायरी है जो खालिस अहले इल्म की महफिल में सुनाई जाती है। मैं समझता हूँ कि वाकई ये अहले इल्म की महफिल है और वाकई बहुत अच्छा सुन भी रहे हैं आप। आपको भी मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ इस बात की कि आप बहुत अच्छा सुन भी रहे हैं। शेर सुने कि अभी तो की है शुरुआते मरसिया गोई, हजार साल लगेंगे अनीस होने में। और कहा है कि सिवाय खुद के कोई दूसरा नहीं सुनता, सिवाय खुद के, सिवाय खुद के कोई दूसरा नहीं सुनता, जो एक चीख उभरती है टीस होने में। सिवाय खुद के, सिवाय खुद के कोई दूसरा नहीं सुनता, जो एक चीख उभरती है टीस होने में। और शेर सुनिए, ये गजल का शेर है कि तुम्हारे खुल के बरसने का हाथ लगता है, तुम्हारे खुल के बरसने का हाथ लगता है, तमाम शहर के मंजर नफीस होने में, तमाम शहर के मंजर नफीस होने में।
और चलिए आखिरी शेर सुना देता हूँ गजल का, जिसे मक्ता कहते हैं। कहा है कि किसी की रूह में उतरा किसी के दिल में रियाज, किसी की रूह में उतरा किसी के दिल में रियाज, कमाल कर दिया उसने सलीस होने में।
वाह वाह रियाज हनफी साहब, बहुत बेहतरीन कलाम आपने पढ़ा। आइए दोस्तों, चूँकि मकामी शोरा की फहरिस्त का इख्तिताम होने जा रहा है, सरकड़ा चकराजमल करीब में ही है, धामपुर और सेवारा के बीच में। मेरा बचपन भी वहाँ गुजरा और फ़खरुद्दीन फ़ख्र साहब वहीं से मुताल्लिक़ हैं, इन्हीं की सरपरस्ती में मेरा बचपन गुजरा। डॉक्टर सिराजुद्दीन नदवी साहब के छोटे भाई हैं, उस्ताद शायर हैं। मैंने जब तक बचपन में होश भी नहीं संभाला था तब से उनकी शायरी सुनता आ रहा हूँ। उन्हीं के शेर से उन्हें दावत देता हूँ कि ज़ौक़ सफ़र ने दम ही न लेने दिया कहीं, ज़ौक़ सफ़र ने दम ही न लेने दिया कहीं, मैं तेरी रह गुजर से भी आगे निकल गया, मैं तेरी रह गुजर से भी आगे निकल गया। दोस्तों जोरदार तालियां बजा दें, बस कुछ शायर और बाकी।
अस्सलाम वालेकुम जी। दो शेर समाअत फरमाइए जी। अर्ज़ क्या है कि चांदनी में दर्दो करबे हिजर को सहता रहा, चांदनी में दर्दो करबे हिजर को सहता रहा, दुनिया तो सोती रही और मैं गज़ल कहता रहा। चांदनी में दर्दो करबे हिजर को सहता रहा, दुनिया तो सोती रही और मैं गज़ल कहता रहा। शुक्रिया साहब। दूसरा शेर देखेगा कि एक दिन आएगा जब पैदा यहाँ होंगे शजर, एक दिन आएगा जब पैदा यहाँ होंगे शजर, आस दिल में ये लिए सहरा में मैं रहता रहा, आस दिल में ये लिए सहरा में मैं रहता रहा। और एक शेर और है कि तजर्बाते सल्फ से क्या सीखता, तजर्बाते सल्फ से क्या रोकता सैलाब वक्त, तजर्बाते सल्फ से क्या रोकता सैलाब वक्त, वक्त के धारे में माजी को लिए बहता रहा, वक्त के धारे में माजी को लिए बहता रहा। अच्छा शुक्रिया। तो और दो, अच्छा साहब शुक्रिया शुक्रिया। तो दो शेर और सुन लीजिए फिर। हुए जाते हैं अब पसपा कभी ऐसा जमाना था, हुए जाते हैं अब पसपा कभी ऐसा जमाना था, हमें दुनिया ने समझा था, हमें दुनिया ने जाना था।
जी शुक्रिया। हुए जाते हैं अब पसपा, कभी ऐसा जमाना था, हमें दुनिया ने समझा था, हमें दुनिया ने जाना था। और दूसरा शेर है कि ये शजरे खुशनुमा जो अब हमें बेगाना लगता है, ये शजरे खुशनुमा जो अब हमें बेगाना लगता है, एक ऐसा वक्त था इस पर हमारा आशियाना था, एक ऐसा वक्त था इस पर हमारा आशियाना था। अच्छा, ये शजरे खुशनुमा जो अब हमें बेगाना लगता है, एक ऐसा वक्त था इस पर हमारा आशियाना था। जी ये गजल भी है टूटी फूटी। जी शुक्रिया साहब, जज़ाकल्लाह। ये मतलब है कि पता है कुछ वो क्यों हंसता बहुत है, पता है कुछ वो क्यों हंसता बहुत है, उसे हालात का सदमा बहुत है। पता है कुछ वो क्यों हंसता बहुत है, उसे हालात का सदमा बहुत है। लिबास उस शख्स का उजला बहुत है, लिबास उस शख्स का उजला बहुत है, मगर दिल देखिए काला बहुत है। और शेर है कि रहे उल्फत के राही बैठ मत, रहे उल्फत के राही बैठ मत, अभी मंजिल कहाँ चलना बहुत है। रहे उल्फत के राही बैठ मत, अभी मंजिल कहाँ चलना बहुत है। और मक्ता समाप्त समझ लीजिए कि फख्र फख्र ऐसा तो नहीं कि जंग हो, फख्र ऐसा तो नहीं कि जंग हो इस साल, फख्र ऐसा तो नहीं कि जंग हो, अमन का इस साल भी चर्चा बहुत है। शेर सुना दो, सुना दो भाई ने ये तो मसला है, हम तो आलम शाही होते जी। तो मतलब देखिए साहब, गुल भी चमन भी मेरा नशेमन भी जल गया, गुल भी चमन भी मेरा नशेमन भी जल गया, जुल्मत का दौर कितने उजाले निकल गया। और हुस्न मतलब है, हाथों में आके आपका दामन निकल गया, हाथों में आके आपका दामन निकल गया, वो लुत्फ अब कहाँ के ज़माना बदल गया। और ज़ौक़े सफ़र ने दम ही न लेने दिया कहीं, ज़ौक़े सफ़र ने दम ही न लेने दिया कहीं, मैं तेरी रह गुजर से भी आगे गुजर गया। और एक आस थी जो यास के सेहरा में खो गई, एक आस थी जो यास के सेहरा में खो गई, एक दिल था जो निगाह की गर्मी से जल गया।
गया। एक आस थी जो यास के सहरा में खो गई, एक दिल था जो निगाह की गर्मी से जल गया। और मक्ता देखिएगा कि ए फ़ख्र हमको जिसकी वफाओं पर नाज था, ए फ़ख्र हमको जिसकी वफाओं पर नाज था, देखा तो वो भी वक्त के सांचे में ढल गया।
माल है नायाब और गाहक है उससे बेखबर, माल है नायाब पर गाहक है उससे बेखबर, शहर में खोली हाली ने दुकान सबसे अलग। फखरुद्दीन फखर साहब से बहुत अच्छा कलाम पढ़ रहे थे, लेकिन वो चाय की नज़र हो गया, कोई मसला नहीं है। दोस्तों, कबल इसके कि मैं रोशन निज़ामी साहब को दावत दूँ, एक लतीफ़ा मेरे जहन में आया तो मैं सुना देता हूँ कि आप चीफ गेस्ट हैं ना आज, वो वैसे भी यहाँ तकदीम ताख़ीर कुछ हो नहीं रही है। खुदा का शुक्र है कि जो बड़े से बड़े उस्ताद शायर हैं वो भी पढ़ चुके, ऐसा कोई मसला नहीं है। तो लतीफ़ा सुनाना चाह रहा था, हालांकि आया दूसरा याद था, दूसरा सुना रहा हूँ आपको, टोक दिया बीच में। एक साहब गए सऊदी अरब कमाने के लिए, पढ़े लिखे थे नहीं, अपना काम के लिए गए थे। वही कुछ इस तरह के हालात बने कि एक अरब लड़की से उसकी शादी हो गई। जाहिर है वहाँ अरबी बोली जाती है, ये लोग तो सब जानते ही है कि अरब में अरबी के अलावा कुछ नहीं बोला जाता। ये हमारे यहाँ से गए थे, ये तो खुद ही यहीं की ज़बान नहीं जानते थे, तो वहाँ की क्या जानते होंगे। बहरहाल वो एक हादसा था, शादी हो गई। सुबह ही यारों दोस्तों ने पूछा, अरे भाई कैसा रहा, क्या रहा रात में बताइए। कहने लगा यार खाक बताऊं, मैं जैसे गया अंदर वो वैसे ही पूरी रात तिलावत कलाम करती रही, मैं रुमाल रखकर सुनता रहा बैठा। आइए दोस्तों, रोशन निज़ामी जो चंदोसी से तशरीफ लाए हैं, बहुत अच्छा कलाम पढ़ते हैं और बहुत अच्छे अशार कहते हैं, और आजकल मुशायरों में जगह जगह इनकी नुमाइंदगी हो रही है। और मैं शेर के साथ कि सारा कलेजा कट कट कर जब अश्कों में बह जाए, सारा कलेजा कट कट कर जब अश्कों में बह जाए, तब कोई फरहाद बने है, तब मजनू कहलाए। जोरदार तालियों से आप लोग रोशन निज़ामी साहब को।
हज़रात, सच बात यह है कि बहुत बहुत अच्छे मुझे यहाँ मिले। साल में एक दो मुशायरे मुझे भी पढ़ने का शरफ हासिल होता है। एक बात मैं अपने तजुर्बे की, 50 साल उम्र की, मैं तकरीबन 25 से 30 साल के बीच डाइस पर रहता हूँ।
कि अगर 10,000 का भी मजमा है तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा 50 लोग शेर को सुनकर समझने वाले हैं। आज मैं जी इस महफिल में और इस नशिस्त में आने के बाद अपने आप को खुश नसीब समझता हूँ कि राजीव रियाज जो है मुझे ऐसे ऐसे सामा और ऐसे ऐसे शायर हजरात के बीच में लाए कि कम से कम वहाँ शेर समझे तो जाए। दाद हर जगह मिल जाती है, लेकिन शेर समझकर दाद दी जाए तो वो एक अच्छा मुकाम होता है। वहाँ बगैर किसी तमहीद के एक मतले से गुफ्तगू सफ़र शुरू करता हूँ। हज़रत अर्ज करता हूँ कि इस मोड़ पे लाए हमें हालात हमारे, इस मोड़ पे लाए हमें हालात हमारे, हमसे भी नहीं मिलते ख्यालात। शुक्रिया भाई। इस मोड़ पे लाए हमें हालात हमारे, हमसे भी नहीं मिलते ख्यालात। शुक्रिया भाई। एक मतलब और पढ़ता हूँ इसी उम्मीद के साथ। अर्ज करता हूँ कि अब मोहब्बत के यहाँ फूल कहाँ खिलते, अब मोहब्बत के यहाँ फूल कहाँ खिलते हैं, एक ही शहर में रहकर भी नहीं मिलते। अब मोहब्बत के यहाँ फूल कहाँ खिलते हैं, एक ही शहर में रहकर भी नहीं, एक ही शहर में रहकर भी नहीं मिलते हैं। एक मतलब और रास्ते में हुआ था, राजीव को सुनाया था मैंने। मतलब देख लीजिए अगर किसी काबिल हो, वैसे तो है सादा सा कहा है, जब हो जाता है शायर के जहन में आता है तो नोके कलम हो जाता है। अर्ज किया है कि कोई कोई तो इंसान इतना फूल जाता है, कोई कोई तो इंसान इतना फूल जाता है, वक्त के बदलते ही वक्त भूल जाता है, वक्त के बदलते ही वक्त भूल जाता है। शुक्रिया भाई कि वक्त के बदलते ही वक्त भूल जाता है। ये भी सफ़र का ही है एक मतलब, एक शेर पढ़ता हूँ। और जो मेरे उस्ताद यहाँ बैठे हों तो मैं ख़ास तवज्जो चाहता हूँ इसमें। यहाँ पर फ़न उरूस के अंदर जो मैंने यहाँ शेर मतला कहा है, कुछ उस्ताद ऐप बताते हैं, कुछ उस्ताद नज़रअंदाज करते हैं, और तो मैं इसलिए पहले ये वजाहत करने के बाद मतलब अर्ज करता हूँ कि तेरे दीदार की इस दर्जा खुशी होती है, हजरत तेरे दीदार की इस दर्जा खुशी रहती है, तेरे दीदार की इस दर्जा खुशी रहती है, मैं तो सोता हूं मेरी आंख खुली रहती है, मैं तो सोता हूं मेरी आंख खुली रहती है। और शेर अर्ज किया है कि हालात हाजरा, जिंदगी ऐसी जगह काट रहे हैं हम भी, जिंदगी ऐसी जगह काट रहे हैं हम भी, चप्पे चप्पे पे जहां मौत खड़ी रहती है, चप्पे चप्पे पे जहां मौत खड़ी रहती है। और एक मतलब दो मतले और एक शेर, एक शेर के लिए दो मतले आपको बर्दाश्त करने पड़ेंगे। अर्ज किया है कि बाप के नाम से औलाद अयां होती है, बाप के नाम से औलाद अयां होती है, लब पे तकलीफ में हर शख्स के मां होती है। बाप के नाम से औलाद अयां होती है, लब पे तकलीफ में हर शख्स के मां होती है। गुफ्तगू करने को हर मुंह में जुबां होती है, गुफ्तगू करने को हर मुंह में जुबां होती है, सिर्फ गैरत है जो आंखों से बयां होती है, सिर्फ गैरत है, शुक्रिया। गुफ्तगू करने को हर मुंह में जुबां होती है, सिर्फ गैरत है जो आंखों से बयां होती है। और जिस शेर के लिए दो मतले मैंने आपको सुनाए कि 1 2 3 नहीं सैकड़ों शैतानों, 1 2 3 नहीं सैकड़ों शैतानों के होश उड़ जाते हैं जिस वक्त अज़ान होती है, होश उड़ जाते हैं जिस वक्त अज़ान होती है। 1 2 3 नहीं, 1 2 3 नहीं सैकड़ों शैतानों के होश उड़ जाते हैं जिस वक्त अज़ान होती है। और एक मतलब दो तीन शेर और पेश करता हूँ। आप बहुत अच्छा सुन रहे हैं, हालांकि इख्तिसार के माने मुझे भी आते हैं, लेकिन मैं भी 150 किलोमीटर से चल के आया हूँ, तो मैं यकीनन कुछ ना कुछ शेर सुनाऊंगा साहब। शायद बेहतर है, कोई बात नहीं। देखिए शायर हम सब भाई हैं, सब चाहिए, मकामी और बहरूनी नहीं। यहाँ मुझे ऐसे ऐसे अच्छे शेर मकामी शायरों ने सुनाए हैं मेरी, अरे साहब ये बहुत है उस्ताद, इतना भी नहीं। खैर वो आप जब तक मौका दें मैं आपके हुक्म को कभी नहीं टालूंगा। अर्ज करता हूँ, मतलब यूं अर्ज किया है कि जिस घड़ी उस शख्स से थोड़ी झड़प हो जाए, जिस घड़ी उस शख्स से थोड़ी झड़प हो जाएगी, खुद ब खुद पैदा उसे मेरी तड़प हो जाएगी। जिस घड़ी उस शख्स से थोड़ी झड़प हो जाएगी, खुद ब खुद पैदा उसे मेरी तड़प हो जाएगी। और शेर अर्ज किया है कि झील सी आंखों में उसकी किस कदर गहराई है, झील सी आंखों में उसकी किस कदर गहराई है, एक दुनिया और हो वो भी गड़प हो जाएगी, एक दुनिया और हो वो भी गड़प हो जाएगी। झील सी आंखों में उसकी किस कदर गहराई है, एक दुनिया और हो वो भी गड़प हो जाएगी, एक दुनिया और हो वो भी गड़प हो जाएगी। और आप जितनी लाए हैं, आप जितनी लाए हैं इतनी कहाँ प्यास है, आप जितनी लाए हैं इतनी कहाँ प्यास है। जाम लब पे आ गया तो सब सड़प हो जाएगा, जाम लब पे आ गया तो सब सड़प हो जाएगी। और आपके हिस्से में रोशन क्या बचेगा सोचिए, तवज्जो चाहे, आपके हिस्से में रोशन क्या बचेगा सोचिए, जिंदगी तक मौत के मुंह में हड़प हो जाएगी, जिंदगी तक मौत के मुंह में हड़प हो जाएगी, जिंदगी तक मौत के मुंह में हड़प हो जाएगी। और असल में जी हुजूर, मैं तरन्नुम से नहीं पढ़ता, आप कहीं यूट्यूब पे मैं नहीं पढ़ता हूँ तरन्नुम से। और मेरा जो असल मिजाज है शायरी का, मुझसे राजीव रियाज ने पहले कुछ बात को खोल दिया, बोले बहुत अच्छे सुनने वाले, यकीनन उन्होंने बेचारों ने मुझसे झूठ नहीं बोला। तो मेरा जो मिजाज है वहां से मैं आपको चार मिसरे देखिए कि अर्ज किया है कि अब सियासत नई आवाज बना सकती है। शेर सुनो राजीव, अब सियासत नई आवाज बना सकती है, कुछ नए राग नए साज बना सकती है। अब सियासत नई आवाज बना सकती है, कुछ नए राग नए साज बना सकती है। शाहजहां ने तो बस एक ताजमहल बनवाया, शाहजहां ने तो बस एक ताजमहल बनवाया, ये हुकूमत कई मुमताज बना सकती है, ये हुकूमत कई मुमताज बना सकती है, और ये हुकूमत कई मुमताज बना सकती है। और एक मतलब पढ़ता हूँ कि अभी ये क्या है, हालांकि मैं कोई सियासी आदमी नहीं, मेरा भाई है पूरा सियासत में डूबा हुआ है, इसकी नजर करके आपके हवाले।
अर्ज करता हूं कि आप थोड़ा सा हालात पर तवज्जो फरमाएं, अपने जहन को वहां ले जाएं, मेरा मतला सुनिए। और मैं चाहता हूं कि मतला अगर आप तक पहुंच जाए तो मुझे यकीनी तौर पर जो है दुआओं से नवाज दीजिएगा। अर्ज करता हूं कि खुशियों का अभी दूर तक इम्कान नहीं, खुशियों का अभी दूर तक इम्कान नहीं है, हैरत है कोई शख्स परेशान नहीं है। शुक्रिया। खुशियों का अभी दूर तक इम्कान नहीं, हैरत है कोई शख्स परेशान नहीं है। और हर वक्त दिया करते हो गैरों की मिसालें, हर वक्त दिया करते हो गैरों की मिसालें, क्या आपकी अपनी कोई पहचान नहीं है? हर वक्त दिया करते हो गैरों की मिसालें, क्या आपकी अपनी कोई पहचान नहीं है? क्या आपकी अपनी कोई पहचान नहीं है? चार, शुक्रिया था, शुक्रिया। हालांकि मैं एक एक गजल में से एक एक मतलब दो दो शेर सुना रहा हूँ। एक चार मिसरे और इस पे नजर आ रहे हैं, वो भी पढ़ देता हूँ, उसके बाद एक गजल सुनाता हूँ। और मैं इसलिए हर जगह नहीं पढ़ता हूँ, यहाँ उस शायद मुझे लगता है कि मैं जो गजल पढ़ूंगा इसके बाद उसकी कद्र होगी और उसको नवाज, इस उम्मीद के साथ चार मिसरे और बर्दाश्त कर लीजिए। अर्ज करता हूँ कि तकदीर का है खेल समुंदर भी पास, तकदीर का है खेल समुंदर भी पास था, मुद्दत से मेरे हाथ में खाली गिलास। तकदीर का है खेल समुंदर भी पास था, मुद्दत से मेरे हाथ में खाली गिलास था। और शेर यूं किया कि यूं कहा कि तकदीर का है खेल समुंदर भी पास था, मुद्दत से मेरे हाथ में खाली गिलास था, पीने पे आऊं तो ये समुंदर भी कम रहे, पीने पे आऊं तो ये समुंदर भी कम रहे, लालच है मेरा नाम मुझे इतनी, वो सॉरी मैं उधर रदीफ गलत पढ़ गया, खैर मैं उसको पढ़ देता हूँ, मैं आपको गजल सुनाता हूँ, जरा ताज़ा गजल है, देखनी पड़ेगी, हाफजे में नहीं है। ये है, ये पहले से अच्छा था सिस्टम, अब जो है जी सर, मतलब अर्ज किया है कि बड़ा उबड़ खाबड़ काफी मैंने इस्तेमाल किए हैं और कुछ मेहनत की है गज़ल कहने में, और सब अहले फ़न है यहाँ, समझ लेंगे कि कुछ किया है गज़ल में नहीं। अर्ज किया है कि कुछ काम खुल के करते हैं, कुछ काम आड़ से, कुछ काम खुल के करते हैं, कुछ काम आड़ से, हम लोग जी रहे हैं बड़े ही जुगाड़ से। कुछ काम खुल के करते हैं, कुछ काम आड़ से, हम लोग जी रहे हैं बड़े ही जुगाड़ से। और इसी काफिये को मैंने फिर नज्म किया है कि मेहनत के साथ अक्ल लगाकर जुगाड़ से, मेहनत के साथ अक्ल लगाकर जुगाड़ से, सोना निकाल लेते हैं बच्चे कबाड़ से, सोना निकाल लेते हैं बच्चे कबाड़ से। और शेर यूं अर्ज किया है, अपने भाइयों से जो शायर हैं मैं उनसे काफियों पर तवज्जो चाहता हूँ, कहाँ कहाँ से कैसे मैं बांधता चला हूँ कि सोना निकाल लेते हैं बच्चे कबाड़ से, इतनी बुलंदियों पे वो रोजी कमाए, इतनी बुलंदियों पे वो रोजी कमाए है, बच्चा दिखाई देता है बूढ़ा भी पहाड़ से, बच्चा दिखाई देता है बूढ़ा भी पहाड़ से। मेरे शेर को आपने ज्यादा अच्छे से तवज्जो से समझा होगा। 100-100 मंजिल पे जो है 80-80 माला पे काम करते हैं लोग। ऊपर से मैं देखा 40-40 50-50 माला पे चढ़ के मैं भी गया हूँ। मैंने ये देखा है कि आदमी जो है वो ऐसे दिखते हैं 4-4 इंच के, 6-6 इंच के, 1-1 फीट के। तो वहां से मैंने शेर उठा करके कहा कि इतनी बुलंदियों पे वो रोजी कमाए, बच्चा दिखाई देता है बूढ़ा भी पास है, और शायद किसी की आंख से आंसू नहीं रुका, शायद किसी की आंख से आंसू नहीं रुका, दिन रात आ रहा है जो पानी पहाड़ से, दिन रात आ रहा है जो पानी पहाड़ से, शायद किसी की आंख से आंसू नहीं रुका, दिन रात आ रहा है जो पानी पहाड़ से। और शेर पढ़ता हूं साहब, दुआओं का तालिब, के दीमक ने इख्तिलाफ की चौखट को खा लिया, दीमक ने इख्तिलाफ की चौखट को खा लिया, घर सारा रो रहा है लिपट कर किवाड़ से, घर सारा रो रहा है लिपट कर किवाड़ से, दीमक ने इख्तिलाफ की चौखट को खा लिया, घर सारा रो रहा है लिपट कर किवाड़ से, घर सारा रो रहा है लिपट कर किवाड़ से। और पिछले बरस जमीन को पानी नहीं मिला, पिछले बरस जमीन को पानी नहीं मिला, फसलें तबाह हो गई इस साल बाढ़ से, फसलें तबाह हो गईं इस साल बाढ़ से। ऐ दुश्मनाने अमन सुनो कान खोल कर, काफिये की तवज्जो चाहूं। ऐ दुश्मनाने अमन सुनो कान खोल कर, जाकर कभी ना आओगे वापस तिहाड़ से, जाकर कभी ना आओगे वापस तिहाड़ से। फिर से काफिये पे तवज्जो चाहता हूं कि जाकर कभी ना आओगे वापस तिहाड़ से, आए नजर कहीं कोई गद्दार देश का, आए नजर कहीं कोई गद्दार देश का, गोली निकाल दीजिए सीने में धाड़ से। शुक्रिया, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया रोशन निज़ामी साहब, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका कि आप इख्तिसार को समझते थे, अगर ना समझते तो बड़ा मसला पैदा हो जाता। उस्ताद मोहतरम ने 150 किलोमीटर का सुन के 150 शेर की परमिशन दे दी, तो मैंने कहा जावेद सिद्दीकी साहब तो दुबई से आए हैं, 2-4 दिन तक मुशायरा चलता रहेगा अगर इसी तरह से अब वो रखा गया। जावेद सिद्दीकी साहब जो है अबू ज़हबी में मुकीम है, लेकिन इन दिनों दिल्ली आए हुए हैं। अभी चंद दिन पहले आजमगढ़ इनका आबाई वतन है, वहाँ गए थे, लेकिन शादी में शिरकत के लिए वलीमे में वहाँ से आजमगढ़ से कल चले, फिर सुबह दिल्ली पहुँचे और वो अब वहाँ से यहाँ आए हैं। बहुत खूबसूरत कलाम आप लोगों ने नात के ज़रिए आवाज़ भी सुनी होगी। दोनों तरह से पढ़ने का अल्लाह ताला ने मलका दिया है इन्हें। मैं शेर के साथ कि नज़रों में है वतन से बिछड़ने का वो समा, नज़रों में है वतन से बिछड़ने का वो समा, मुड़ मुड़ के शहर के दरो दीवार देखना। जोरदार तालियों से आप लोग जावेद सिद्दीकी साहब का इस्तकबाल कीजिए।
आइए
हाँ, दोनों तरफ।
हाँ,
नहीं नहीं, बिल्कुल इंशाअल्लाह, आपकी फरमाइश है तो तरन्नुम से भी शेर सुनाएंगे।
और जावेद साहब ये है
डॉक्टर मामू है लड़के के, सबसे बड़े मामू है ये। डॉक्टर साहब देखिए, मैं बता रहा हूँ कि आप लड़के के मामू हैं, सबसे बड़े मामू हैं।
तो ये इकलौते मामू है
अच्छा।
बड़े।
बड़े वाले का इंतकाल हो गया, ये रहे
तो
जी।
आज की इस खूबसूरत महफिल और शादी की तकरीब के लिए मैं मोहतरम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। और एक मतला और एक शेर मुलाहिज़ा फरमाइए कि निज़ामी साहब बहुत अच्छा कलाम था माशाअल्लाह, कि सिर्फ दिल से ही नहीं जान से निकाले हुए हैं, सिर्फ दिल से ही नहीं जान से निकाले हुए हैं, फिर भी हम हैं कि उसी घर को संभाले हुए हैं।
जी
सिर्फ दिल से ही नहीं जान से निकाले हुए हैं, फिर भी हम हैं कि उसी घर को संभाले हुए हैं। एक जमाना हुआ जंजीरे वफा टूटे हुए, एक जमाना हुआ जंजीरे वफा टूटे हुए, फिर ये क्या है कि जो अब पाँव में डाले हुए हैं। एक जमाना हुआ जंजीरे वफा टूटे हुए, फिर ये क्या है कि जो अब पाँव में डाले हुए हैं। तलब हुई तो हथेली पर सर दिखाया गया, तलब हुई तो हथेली पर सर दिखाया गया, हमी को शहर में एक मोतबर दिखाया गया। तलब हुई तो हथेली पर सर दिखाया गया, हमी को शहर में एक मोतबर दिखाया गया। जो अमन का था पैगंबर वहीं से लौट गया। और चाहता हूँ शेर पर कि जो अमन का था पैगंबर वहीं से लौट गया, उसे लहू में कबूतर जो तर दिखाया गया। जो अमन का था पैगंबर वहीं से लौट गया, उसे लहू में कबूतर जो तर दिखाया गया। सवाल उठा कि साबित कदम है हक पर कौन, सवाल उठा कि साबित कदम है हक पर कौन, सुना है सबको हमारा ही घर दिखाया गया। सवाल उठा कि साबित कदम है हक पर कौन, सुना है सबको हमारा ही घर दिखाया गया। और झुका सकाना कोई सर कभी कलंदर का, झुका सकाना कोई सर कभी कलंदर का, बहुत डराया गया मालो जर दिखाया गया। झुका सकाना कोई सर कभी कलंदर का, बहुत डराया गया मालो जर दिखाया गया। उतर न आए कबीला मेरा बगावत पर, उतर न आए कबीला मेरा बगावत पर, अमीर शहर का फिर से जो डर दिखाया गया, अमीर शहर का फिर से जो डर दिखाया गया। हमारे शहर में कल हादसा अजीब हुआ, हमारे शहर में कल हादसा अजीब हुआ, किसी का नेज़े पे जावेद सर दिखाया गया। हमारे शहर में कल हादसा अजीब हुआ, किसी का नेज़े पे जावेद सर दिखाया गया। और हुआ था वो कि जो सोचा नहीं था, हुआ था वो कि जो सोचा नहीं था, मेरा होकर भी वो मेरा नहीं था। और बरसता था उसी पर रोज बादल, बरसता था उसी पर रोज बादल, जो तेरे शहर में प्यासा नहीं था। बरसता था उसी पर रोज बादल, जो तेरे शहर में प्यासा नहीं था। अब गिराया वक्त ने एक दिन ज़मीं पर, गिराया वक्त ने एक दिन ज़मीं पर, मैं अपने आप में रहता नहीं था। गिराया वक्त ने एक दिन ज़मीं पर, मैं अपने आप में रहता नहीं था। उसी की बात दुनिया सुन रही थी, उसी की बात दुनिया सुन रही थी, जिसे सच बोलना आता नहीं था। उसी की बात दुनिया सुन रही थी, जिसे सच बोलना आता नहीं था। हमारा नाम था ज़हनों में सबके, हमारा नाम था ज़हनों में सबके, हमारे कत्ल का चर्चा नहीं था। हमारा नाम था ज़हनों में सबके, हमारे कत्ल का चर्चा नहीं था। तरस खाऊं दिले नादां पे क्या मैं, तरस खाऊं दिले नादां पे क्या मैं, ये मेरी एक भी सुनता नहीं था। तरस खाऊं दिले नादां पे क्या मैं, ये मेरी एक भी सुनता नहीं था। वफा की राह में जावेद मैंने, वो क्या शय थी जिसे खोया नहीं था। अब तरन्नुम से चार शेर सुनाकर फिर इजाजत।
अपनी हद से गुजर गया हूँ मैं, अपनी हद से गुजर गया हूँ मैं, रफ्ता रफ्ता बिखर गया हूँ मैं, रफ्ता रफ्ता बिखर गया हूँ मैं। और ये शेर ख़ास तौर से आप लोग मुलाहिज़ा फरमाएं कि जिंदगी मत मजाक कर ऐसा, जिंदगी मत मजाक कर ऐसा, खुद पे हंस हंस के मर गया हूँ मैं, खुद पे हंस हंस के मर गया हूँ मैं। जिंदगी मत मजाक कर ऐसा, खुद पे हंस हंस के मर गया हूँ मैं। रो पड़ी क्यों लिपट के तन्हाई, रो पड़ी क्यों लिपट के तन्हाई, जब कभी अपने घर गया हूँ मैं, जब कभी अपने। रो पड़ी क्यों लिपट के तन्हाई, जब कभी अपने घर गया हूँ मैं। हार जाने का गम नहीं कुछ भी, हार जाने का गम नहीं कुछ भी, था जरूरी जो कर गया हूँ मैं, था जरूरी जो कर गया हूँ मैं, खौफ कब दुश्मनों का था मुझको, खौफ कब दुश्मनों का था मुझको, अपनी वहशत से डर गया हूँ मैं, अपनी वहशत से डर गया हूँ मैं। दे रहा है कोई सदा जावेद, दे रहा है कोई सदा जावेद, बन के पत्थर ठहर गया हूँ मैं, बन के पत्थर। बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया जावेद सिद्दीकी साहब, और इनके शेर से मुझे एहसास हुआ कि वाकई शायर लोग चालाक भी बहुत होते हैं। रियाज हनफी साहब, उसी की बात दुनिया सुन रही थी जिसे सच बोलना आता नहीं था। इसी को ज़रा सा यूं कर दिए कि उसी की बात दुनिया सुन रही है जिसे सच बोलना आता नहीं है, तो तिहाड़ में चले जाएंगे हजरत। तो कितने चालाक होते हैं शोर कि था, बाद में देखा जाएगा कौन था। बहरहाल जावेद सिद्दीकी साहब के हम इसलिए भी शुक्रगुजार हैं कि बहुत लंबा सफ़र तय करके यहाँ पहुँचे हैं। कबल इसके कि मैं अगले शायर को दावत दूँ, आखिरी लतीफ़ा आज का आपको सुनाना चाहता हूँ। एक बहन के सात भाई थे, उसकी शादी हुई तो जब वो कुछ दिनों बाद आई तो बड़ी दुबली पतली थी। तो उन्होंने कहा यार कैसा क्या है, सब कुछ ससुराल में था, ये इतनी दुबली पतली क्यों हो गई? तो पूछा उससे, तो उसने बताया कि वहां कुछ और चीज खाई नहीं जाती सिवाय दाल के। तो अच्छा, कि कभी कुछ नहीं कि नहीं, सिवाय दाल के वहां कुछ पकता ही नहीं है। मैंने बहुत कोशिश की मगर ऐसा कभी नहीं हुआ कि कुछ और पक जाए। उन्होंने कहा अच्छा कोई बात नहीं। उन्होंने एक स्कीम समझा दी और फिर जब बहन गई तो उन्होंने उसे अपने बहनों को रात में बेहोश करवा के एक ऐसे कमरे में जिसमें अंधेरा था ले जाके और कफन वफन में उसे बिल्कुल ऐसे जैसे कब्र का सीन होता है उसको वहां लेटा दिया। उसके बाद जब होश आया तो पहले उन्होंने रिवायती सवाल किए, तो उसने कफन वफन देखा, उसने कहा अरे मैं कहाँ हूँ, कि तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा कहाँ हूँ, कब्र में हो। उससे रिवायती सवाल पूछने पाछने के बाद पूछा कि तुम क्या क्या खाते हो, तो उसने कहा साहब एक दफा मछली खाई। कि एक दफा? कहने लगे 10 कोड़े मारो उसको।
उसके बाद जो है एक दफ़ा जिंदगी में लौकी खाई थी, कहने लगा 20 कोड़े मारे। इसी तरह वो दो तीन चीज़ वो बता पाया। उसके बाद उसने कहा कि और कहने लगे बस दाल ही दाल खाते, कि दाल ही दाल, कहने लगा 80 कोड़े मारो हराम खोर को, इतना मारा उसके कि हो गया। उसके बाद फिर दोबारा जो है जहां से उठा के लाए थे वहीं पहुंचा दिया। तो सोने में दिन निकल आया। बहन ने उठाया, कहने देख नहीं रहे हो दिन निकल गया, जल्दी से उठो और जाके दाल ले आओ, दाल पकानी। उसने कहा नहीं बाबा अब दाल नहीं खानी, सबसे बड़ा अजाब दाल का ही है। तो आइए दोस्तों, राजीव रियाज हमारे मुशायरों की दुनिया का एक इतना बड़ा नाम है जो जहाँ जाता है अपनी पहचान छोड़ के आता है। और ये वो लोग हैं जिनके बारे में हम कह सकते हैं कि जब तक ऐसे लोग हमारी इस उर्दू दुनिया की आबियारी कर रहे हैं तो उर्दू को कोई ख़तरा नहीं है। एक फ़िराक गोरखपुरी और एक पूरी फहरिस्त है गैर मुस्लिम शोरा की। ये तो एक इत्तफ़ाक़न पता नहीं कैसे हम लोगों के सर मर दी गई है, वरना तो ये दोनों लोगों की और हमारे हिंदुस्तान की ज़बान है। फ़िराक गोरखपुरी ने कहा था कि क्या समझ सकते हैं नादा हिंदी और उर्दू का फ़र्क, भंग के कुल्हड़ कहाँ, सहबा के पैमाने कहाँ। तो राजीव रियाज जब तक जिंदा है और आने वाली नस्लें, तब तक उर्दू को कोई खतरा नहीं है। जितनी तालियां आप लोग बजा सकते हो राजीव रियाज के लिए।
बहुत शुक्रिया आपका अमित भाई। सदर अली वकार, आपसे इजाज़त। मसला यह है कि इतनी अच्छी शायरी पढ़ी जा चुकी है। रोशन भाई, मैं आपको बता दूं, आप सुन रहे थे जिस स्कूल की प्रिंसिपल हैं वहां मैं तालिब इल्म हूँ। मेरे उस पीर भाई हैं और उस्ताद ने इन्हीं को जिम्मेदारी दे के दी है स्कूल चलाने की, तो मैं वहाँ सीखता हूँ। तो बहरहाल सीधे सीधे तरन्नुम से पढ़ना है हुजूर। चलिए आप सुनाते दो तीन शेर में तरन्नुम से पढ़ देता हूँ उसके बाद। जी। <laughs> मैं प्रतापगढ़ से, वाकई प्रतापगढ़ से आ रहा हूँ। चूंकि मेरे भतीजे की शादी थी और गफ्फार भाई मेरी जिंदगी का हिस्सा हो चुके हैं बहुत कम वक्त में। तो कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनकी बातों को निभाना होता है। देखिए गजल के चंद अशार। चलते रहने का भी कैसा ये जुनून तारी है, चलते रहने का भी कैसा ये जुनून तारी है, थम गई नब्ज़ हयात और सफर जारी है,
चलते रहने का भी कैसा ये जुनून तारी है। थम गई नब्ज़ हयात और सफर जारी है। कोई रास्ता ही नहीं तर्क ताल्लुक के सिवा, कोई रास्ता ही नहीं तर्क ताल्लुक के सिवा। जब से दिल में ये ख्याल आया है सर भारी है। कोई रास्ता ही नहीं तर्क ताल्लुक के सिवा, जब से दिल में ये ख्याल आया है सर भारी है। ऐसा लगता है कि कुछ टूट गया है मुझ में। बहुत शुक्रिया सर। ऐसा लगता है कि कुछ टूट गया है मुझ में, एक दो दिन से इन आँखों से लहू जारी है। जी मैं अर्ज कर रहा हूँ। ऐसा लगता है कि कुछ टूट गया है मुझ में, ऐसा लगता है कि कुछ टूट गया है मुझ में। एक दो दिन से इन आँखों से लहू जारी है। रंग मंच उसने सजाया है करम है उसका, रंग मंच उसने सजाया है करम है उसका। हम खिलौनों की भी क्या खूब अदाकारी है। रंग मंच उसने सजाया है करम है उसका, हम खिलौनों की भी क्या खूब अदाकारी है। सचिन भाई बैठ जाएं, लेट कर मुशायरा नहीं सुना जाता कभी।
रियाज भाई सुनिएगा एक मतलब और एक शेर कि मरीज होके दवा को दवा नहीं कहते। तहत में पढ़ूंगा तो ज्यादा कलाम आप तक पहुंचेगा। मरीज होके दवा को दवा नहीं कहते, ये बदनसीब भले को भला नहीं कहते। मरीज होके दवा को दवा नहीं कहते, ये बदनसीब भले को भला नहीं कहते। वो लोग कैसे करेंगे भला तुझे तस्लीम, कभी जो लोग खुदा को खुदा नहीं कहते। वो लोग कैसे करेंगे भला तुझे तस्लीम, कभी जो लोग खुदा को खुदा नहीं कहते। थोड़ा कुछ ऐसे शेर पढ़ दूं आप लोगों को खुश कर दूं, उसके बाद कुछ कि शिकारियों के किसी जानलेवा खेल में हूं, शिकारियों के किसी जानलेवा खेल में हूं, अजब नसीब है जो वक्त की गुलेल में हूं। वो कत्ल करके भी बैठे हुए हैं संसद में, मैं एक रोटी चुरा कर तिहाड़ जेल में हूं। जमाने तोड़कर तेरा हर एक दस्तूर जाऊंगा, जमाने तोड़कर तेरा हर एक दस्तूर जाऊंगा, नशे में चूर आया था नशे में चूर जाऊंगा। जमाने तोड़कर तेरा हर एक दस्तूर जाऊंगा, नशे में चूर आया था नशे में चूर जाऊंगा। ये दुनिया कोयला मुझको समझती है मगर एक दिन जलूंगा इस कदर मैं होके कोहे नूर जाऊंगा। मतलब और एक शेर और अर्ज करता हूं कि चलिए एक दूसरी गजल मैं आपकी खिदमत पेश करता हूं। यूं तो अक्सर ही मुझे दुश्मने जां बोलता है, यूं तो अक्सर ही मुझे दुश्मने जां बोलता है, हाँ मगर जान भी मांगू तो हाँ बोलता है। यूं तो अक्सर ही मुझे दुश्मने जां बोलता है, हाँ मगर जान भी मांगू तो वो हाँ बोलता है। आपके हाथ में ताकत है जो चाहे वो करें, हर सितम सह के भी कमजोर कहाँ बोलता है। आपके हाथ में ताकत है जो चाहे वो करें, हर सितम सह के भी कमजोर कहाँ बोलता है। छू रहा था मैं बुलंदी तो थे सभी खामोश, छू रहा था मैं बुलंदी तो थे सभी खामोश, लड़खड़ाया हूं तो अब सारा जहां बोलता है। छू रहा था मैं बुलंदी, बहुत शुक्रिया, छू रहा था मैं बुलंदी तो थे सभी खामोश, लड़खड़ाया हूं तो अब सारा जहां बोलता है। नाम राजीव है ऊपर से मुसलमान भी नहीं, नाम राजीव है ऊपर से मुसलमान भी नहीं, उस पे हद है कि वो गालिब की ज़बां बोलता है।
नाम राजीव है ऊपर से मुसलमान भी नहीं, उस पे हद है कि वो गालिब की ज़बां बोलता है। बयाबानों में भी दीवार और दर हो गए होते, बयाबानों में भी दीवार और दर हो गए होते, अगर तुम दिल में आ जाते तो हम घर हो गए होते। बयाबानों में भी दीवार और दर हो गए होते, अगर तुम दिल में आ जाते तो हम घर हो गए होते। तेरी सूरत ही पढ़ते रह गए हम तो क्लासों में, किताब इतना अगर पढ़ते तो अफसर हो गए होते। बहुत शुक्रिया। चलिए एक और गजल, एकदम ताजा गजल, कहीं नहीं पढ़ा है। हर कूचे से हर दर से ठुकराया जाएगा, हर कूचे से हर दर से ठुकराया जाएगा, हाथों से घर पुरखों का सरमाया जाएगा। हर कूचे से हर दर से ठुकराया जाएगा। बहुत शुक्रिया हुजूर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हर कूचे से हर दर से ठुकराया जाएगा, हाथों से घर पुरखों का सरमाया जाएगा। कत्ल करेगी पहले मेरे लोगों को दुनिया, फिर लावारिस बच्चे को अपनाया जाएगा। कत्ल करेगी पहले मेरे लोगों को दुनिया, फिर लावारिस बच्चे को अपनाया जाएगा। और ये शेर आप सबके लिए मैं पढ़ता हूं कि जाग गया जो उसकी हो जाएगी सुबह नौ, जाग गया जो उसकी हो जाएगी सुबह नौ, जिसकी नींद न टूटी वो दफनाया जाएगा। जाग गया जो उसकी हो जाएगी सुबह नौ, जिसकी नींद न टूटी वो दफनाया जाएगा। अंदाजा था जान नहीं बख्शेगा वो लेकिन, अंदाजा था जान नहीं बख्शेगा वो लेकिन, इल्म न था पहले मुझको तड़पाया जाएगा। अंदाजा था जान नहीं बख्शेगा वो लेकिन, इल्म न था पहले मुझको तड़पाया जाएगा। काले और सफेद में है समझौता नामुमकिन, काले और सफेद में है समझौता नामुमकिन, जो भी हो अब जालिम से टकराया जाएगा। काले और सफेद में है समझौता नामुमकिन, जो भी हो अब जालिम से टकराया जाएगा। अगर इजाजत हो तो चलिए जी। <laughs> जो एक दिल में थी तस्वीर टूट फूट गई, जो एक दिल में थी तस्वीर, गाना तो आप कैसेट में लगा के सुन लेंगे मोबाइल में। जो एक दिल में थी तस्वीर टूट फूट गई, चलो ये प्यार मोहब्बत से जान छूट गई। जो एक दिल में थी तस्वीर टूट फूट गई, चलो ये प्यार मोहब्बत से जान छूट गई। एक वाकया मैं बताता हूं, वहां से शेर निकला है, थोड़ा सा उसके बारे में।
ईरान में एक सूफी पैदा हुए थे, मंसूर हल्लाज। हिंदुस्तान जो है तसव्वुफ, स्पिरिचुअलिटी का मरकज है, पूरी दुनिया में इसको तस्लीम करती है। वो हिंदुस्तान आना हुआ, यहाँ संतों के पास बैठे तो वो उनका मिलन ईश्वर से हो गया, साक्षात्कार हुआ। और जब ईरान गए घूमते घूमते तो वहां बोले भाई ये खुदा है मेरे अंदर जो बोल रहा है, खुदा यही है जो मैं अनल हक की सदा उन्हें बुलंद की। बोला कि भाई ये ऐलान बंद कर दे, नहीं तुम्हारा जाएगा, ये हमारे मजहब के खिलाफ है। बोला मैं होता तो खामोश हो जाता, ये तो वही बोल रहा है। तो उनके उस्ताद ने भी कहा भाई देख मारा जाएगा। बोला अब जो भी हो। तो बहरहाल उनको बुलाया गया, भीड़ में पत्थर मारे गए। बोला बोल, वापस ले रहा अपने अल्फाज। बोला ये मुमकिन ही नहीं है, वही बोल रहा है। हाथ काटे गए, पैर काटे गए, आखिर में मारा गया, जबान काटने से आंखें निकाल ली। तो बोला कि भाई रोए तब भी नहीं ना उन्होंने माफी मांगी। बोले मेरे उस्ताद कहाँ हैं? उनके उस्ताद का नाम जुनैद था। तो वो छुप के वहां से देख रहे थे जुनैद साहब, और फिर उसके बाद एक फूल वहां से मारा, गेंदे का फूल उनके चेहरे पे आके लगा, और उसके बाद वो रोए हैं, और उसके बाद उनको उनके सर को कलम कर दिया जाता। तो वहां से ये शेर हमने कहा है, जो एक दिल में थी तस्वीर टूट फूट गई, चलो ये प्यार मोहब्बत से जान छूट गई, किसी ने संग उछाले तो कुछ हुआ ना मुझे, लगे जो फूल तो धारा जबी से फूट गई। किसी ने संग उछाले तो कुछ हुआ ना मुझे, लगे जो फूल तो धारा जबी से फूट गई। मैं तुझको देख के मंजिल पे खुश रहूंगा ए दोस्त, मेरी तो आखिरी गाड़ी थी वो भी छूट गई। मैं तुझको देख के मंजिल पे खुश रहूंगा ए दोस्त, मेरी तो आखिरी गाड़ी थी वो भी छूट गई। एक गजल मैं पढ़ता हूं, उसके बाद आपकी ज़हमतें तमाम, कि मैं जुल्मतों में भी मेयार से गिरूंगा नहीं, मैं जुल्मतों में भी मेयार से गिरूंगा नहीं, वो आफताब भी देगा मुझे तो लूंगा नहीं। मैं जुल्मतों में भी मेयार से गिरूंगा नहीं, वो आफताब भी देगा मुझे तो लूंगा नहीं। उसे कहो कि वो ठंडा करे मिजाज अपना, मैं आग हूं सो किसी आग में जलूंगा नहीं। उसे कहो कि वो ठंडा करे मिजाज अपना, मैं आग हूं सो किसी आग में जलूंगा नहीं। पढ़ेंगे लोग तो झूठा मुझे समझ लेंगे, पढ़ेंगे लोग तो झूठा मुझे समझ लेंगे, सो दास्तान में अपनी कभी लिखूंगा नहीं। पढ़ेंगे लोग तो झूठा मुझे समझ लेंगे, सो दास्तान मैं अपनी कभी लिखूंगा नहीं। बस एक बात थी सोचा तुझे बताता चलूं, बस एक बात थी सोचा तुझे बताता चलूं, कि इसके बाद मैं तुझसे कभी मिलूंगा नहीं।
बस एक बात थी, सोचा तुझे बताता चलूं कि इसके बाद मैं तुझसे कभी मिलूंगा नहीं। दो तीन शेर और आखिरी पढ़ देता हूं कि नई फजा की तरफ उसमें एक झुकाव सा था। डॉक्टर साहब सुनिएगा, नई फजा की तरफ उसमें एक झुकाव सा था, रवायतों का मेरे जहन पर दबाव सा था। नई फजा की तरफ उसमें एक झुकाव सा था, रवायतों का मेरे जहन पर दबाव सा था। उसे भी शौक था उड़ने का आसमानों में, जमीन की गोद से मुझको भी कुछ लगाव सा था। उसे भी शौक था उड़ने का आसमानों में, रियाज भाई सुनिएगा, उसे भी शौक था उड़ने का आसमानों में, जमीन की गोद से मुझको भी कुछ लगाव सा था। उसे ये इल्म कि उसने ज़बां चलाई है, जिगर जो मैंने टटोला तो उसने घाव सा था। हुजूर अब तरन्नुम, चूंकि चीखने चिल्लाने के बाद तरन्नुम जो है जवाब दे देता हूँ। अच्छा चलिए ठीक है, कोशिश करता हूँ।
तो भाई वापस भी जाना है आपको।
जी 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 जी, मैं एक गजल चंद अशार। सुनिएगा, मतलब पेश खिदमत है। आग से बर्फ से पानी से गुजर जाऊंगा, आग से बर्फ से पानी से गुजर जाऊंगा, मैं कोई जिस्म नहीं हूँ जो ठहर जाऊंगा। सुन लीजिए, ये गजल सुनने वाली है। आग से बर्फ से पानी से गुजर जाऊंगा, मैं कोई जिस्म नहीं हूँ जो ठहर जाऊंगा।
गर पिलाना ही है तुझको तो कोई जहर पिला। सदर मोहतरम, गर पिलाना ही है तुझको तो कोई जहर पिला, तू दवा मुझको पिलाएगा तो मर जाऊंगा। गर पिलाना ही है तुझको तो कोई जहर पिला, तू दवा मुझको पिलाएगा तो मर जाऊंगा। डाल दी शहर ने जंजीर मेरे पैरों में। गफ्फार भाई को मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। बहुत से लोग चाहते हैं कि मैं अपने आबाई वतन लौट के जाऊं और नहीं जा पाते हैं। गफ्फार भाई आ गए, मैं इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। डाल दी शहर ने जंजीर मेरे पैरों में, डाल दी शहर ने जंजीर मेरे पैरों में। मैंने सोचा था कभी लौट के घर जा, डाल दी शहर ने जंजीर मेरे पैरों में। मैंने सोचा था कभी लौट के घर जाऊंगा, तू दवा मुझको पिलाएगा तो मर जा। बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया राजीव व्यास साहब। और चूँकि बच्चे के मामू की मोहब्बतें आपको नसीब हो गई तो आप तो बिल्कुल सेफ हो गए, क्योंकि सबसे पावरफुल साला ही होता है। बीवी तो वैसे ही बदनाम होती है कि बीवियों से लोग डरते हैं। चलिए आपके ज़रिए हमारी भी यहाँ से निजात हो जाएगी, निकल जाएगी। आइए दोस्तों, मैं आज की सदारत कर रहे हैं उस्ताद मोहतरम डॉक्टर सिराजुद्दीन नदवी साहब को दावत दूँ। अब्दुल गफ्फार साहब ने आपके बारे में सब कुछ बता दिया है और आप लोग वाकिफ़ हैं। यकीनन इस दुनिया में ऐसे लोग कम होते हैं जो जिस तरफ भी जाएं रास्ता बनाते जाएं। आपने तिजारत में कदम रखा तो उसमें भी एक मिसाल कायम की, बट्टे और बहुत सारी बागात और ये वो सब। तो जिस लाइन में भी गए, लिखने पढ़ने का इतना काम है कि बाकायदा एक बहुत मोटी किताब मुरतब हो सकती है। रिफाए आम का काम एक मामूली काम नहीं, वो कोरोना में हो या वैसे भी मुसलसल जारी वो सारी रहता है। जिस फील्ड में भी आप गए उसी की बदौलत आपको डॉक्टरेट की डिग्री मिली और हम लोगों के लिए बहुत फख्र की बात है कि आप हमारे उस्ताद हैं। ऐसे उस्ताद होना बहुत बड़ी फख्र की बात होती है, जो तालिब इल्मों को भी हौसला मिलता है उससे कि हमारा उस्ताद ऐसा है तो हम उससे आगे बढ़ जाएं। एक माहनामा है, छोटे से गांव से निकलता है, उसके लिए KBC में जो अमिताभ बच्चन है उसने भी सवाल पूछा कि वो कौन सा रिसाला है जो एक छोटे से गांव से निकलता है। कुल मिला के ये है कि अगर मैं बोलने पाऊँ तो कई घंटे चाहिए उसके लिए। मैं सिर्फ ये शेर पढ़ के कि ये इतना अच्छा मुशायरा हुआ तो कहीं ना कहीं उस्ताद मोहतरम का भी इसमें दखल है। और ये शेर पढ़ा जा सकता है कि सींचा है अपने खून से हम तश्ना लबों ने, सींचा है अपने खून से हम तश्ना लबों ने, तब जाके इस अंदाज का मैखाना बना। जोरदार तालियों से आप लोग।
अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले जनाब अब्दुल गफ्फार सिद्दीकी साहब और उनके अजीज़म साहबजादे दानिश मियाँ सल्लल्लाहु को तीन मुबारकबाद। एक मुबारकबाद तो ये कि उन्होंने सुन्नत अदा की, आज सुन्नत उनकी अदा हुई है और हम उनकी खुशी में उनके शरीक। दूसरी मुबारकबाद ये कि उन्होंने अपने वालिद को दानिश नूरपुरी बनाया, वरना पता नहीं इनका तखस्सुस क्या होता। आज उन्हीं के नाम से हम उनके वालिद को जानते हैं जो अबकरी सलाहियतों के मालिक हैं, दानिश नूरपुरी।
जब किसी की पहचान उसके बेटे से हो जाए, उससे बड़ा
उससे बड़ा बाप कौन हो सकता है। और और तीसरी बात यह है कि आज उनकी रात बहुत हसीन और सुहानी है, लेकिन उन्होंने हमारी रात को भी हसीन और सुहानी बना दिया है। इतनी हसीन और सुहानी रात हमने नहीं देखी मुशायरों में। मैं तो आलमी मुशायरों में भी शरीक रहा, कई मुशायरों की मुझे सदारत भी सौंपी गई। कतर में 3 बार मैंने सदारत की है मुशायरों की, ये मस्कत में 2 मुशायरों में शरीक रहा हूँ। तो अगरचे मैं कोई स्टेज का शायर नहीं हूँ, लेकिन लोगों ने ये एजाज़ बख्शा है, जैसे आज ये बख्श दिया। हालांकि यहाँ का हर शायर जब पढ़ रहा था तो मैं ये सोच रहा था कि उसे मेरी जगह सदर होना चाहिए था, ये उसका हक था, ये मेरा हक नहीं था। हर शायर जो स्टेज पर अपना इतना मुरस्सा कलाम, इस कदर खूबसूरत कलाम पेश कर रहा था, तो मैं ये सोच रहा था कि उसे मेरी जगह आज सदारत पर जलवा अफरोज़ होना चाहिए था। ये मेरा हक नहीं था, उस शायर का हक था। और मैं हर शायर के अदब में बाहर नहीं गया, मुझे बहुत पहले बाहर जाना था हर शायर के अदब में, इसलिए कि शायर का अदब एहतराम अल्लाह के रसूल ने किया। अल्लाह के रसूल की जिंदगी में आपके मिंबर पर कोई नहीं बैठा, लेकिन आपने एक शायर को अपने मिंबर पर बिठाया और कहा कि कलाम सुना। हज़रत हसान बिन साबित को उन्होंने कलाम सुना, कहा कि और सुनाओ, और बार बार अपने मिंबर पर बिठाया। दुनिया में किसी नबी के मिंबर पर उसका कोई साहबी नहीं बैठा, एक शायर को ये एजाज़ हासिल है और आपको भी ये एजाज़ है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपको ये निस्बत हासिल है। तो आपका एक बड़ा मुकाम है। मैं एक दफ़ा दुबई में था, आप जानते हैं कि दुबई की जो गोल्ड मार्केट है वो दुनिया की सबसे बड़ी गोल्ड मार्केट है, रोज़ाना करोड़ों का कारोबार होता है। तो एक मेरे साथ थे डॉक्टर शाहनवाज साहब, उन्होंने कहा कि जो ये है अंगूठी, ये बहुत चमक रही है, ज़रा पूछते हैं। हम एक दुकान पर गए, उनका भी ये अंगूठी कितने की? कहा कि ये 5 लाख से शुरू होती और 5 करोड़ तक है। उसने हमें एक मामूली आदमी समझा, नहीं वहाँ तो यूरोप के लोग आते हैं बड़े बड़े। हमने कहा कभी हमारे यहाँ पर आना, हमारे गांव में, हमारे ज़िले में आना कभी, हमारे हिंदुस्तान में, वहाँ ऐसे ऐसे हीरे और मोती हैं जो 5 करोड़ से शुरू होकर लातादाद करोड़ तक जाती हैं। और आप जैसे सामी और आप जैसे शोरा मेरे जहन में थे उस वक्त जी, तो आपकी वो कदर व कीमत है। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक ऐसा मुशायरा सुना जो तादाद के एतबार से बहुत मुख्तसर था, लेकिन अपनी कैफियत के एतबार से कई आलमी मुशायरों पर भारी था। और ये भी एक आलमी मुशायरा था, हमारे दोस्त अबू धाबी से तशरीफ लाए। मैं खुद मस्कत का रेजिडेंट हूँ जी, लेकिन ये जो बड़े बड़े मुशायरे होते हैं उसमें वो शोर शगब तो बहुत होगा, लेकिन इतने अच्छे अशार, संजीदा अशार, पैगाम रसा अशार, और इतना उम्दा कलाम वहाँ सुनने के लिए नहीं मिलता है। तो ये मेरी भी खुशनसीबी है और हम सब लोगों की कि अब्दुल गफ्फार सिद्दीकी साहब ने यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह हमें ये मौका इनायत किया कि हम ने एक अच्छा मुशायरा यहाँ सुना। बल्कि ये कहिए कि एक शायर ने जो कलाम सुनाया वो खुद एक मुशायरे के बराबर था। हमारे हामिद अली अख्तर साहब ने जो निज़ामत की वो तो आलमी मुशायरों की भी निज़ामत कर चुके हैं, बाहर भी निज़ामत की है और हिंदुस्तान के मुख्तलिफ गोशों में निज़ामत करते रहे हैं। तो उन्होंने भी अपनी निज़ामत के दौरान जो अशार सुना उनसे हम लुत्फ़अंदोज़ हुए। हमारे हकीम साहब यहाँ से चले गए, तो हकीम साहब जब मज़ाहिया अशार सुना रहे थे तो मुझे हकीम साहब पर एक लतीफ़ा याद आ रहा था, क्योंकि यहाँ लतीफ़े भी सुनाए गए हैं ना। एक हकीम साहब के पास एक शख्स आया और उसने कहा कि मेरा खच्चर बीमार है। हकीम साहब ने तशखीस करके दवा दे दी। उस शख्स ने कहा कि ये दवा मैं कैसे खच्चर को दूंगा? कहा कि एक फूटली में दवा रख देना, एक सिरा उसके मुंह में देना और एक सिरे से फूंक मार देना, दवा उसके हलक में पहुंच जाएगी। अच्छा, थोड़ी देर में वो शख्स रोता हुआ आया, कहा कि क्यों, क्या हुआ भाई, तुम्हारा खच्चर मर गया क्या? कहा कि नहीं, हुआ ये कि मेरे फूंक मारने से पहले उसने फूंक मार दी। मेरे तारुफ में ये बात बताई गई कि मैं के स्कूल चलाता हूँ, तो हम इंस्पेक्शन के लिए गए एक स्कूल में, तो इंग्लिश टीचर पढ़ा रहा था बच्चों को, पढ़ो यहाँ पर NETURA नटूरे, नेचर को वो नटूरे पढ़ा रहा था। NETURA पढ़ो बच्चों, नटूरे, नटूरे वाले कुदरत, फितरत, जो आप मंजर देखते हैं, समझा रहा था। अब वो प्रिंसिपल के पास हम गए, हमने कहा अरे ये तो बच्चों को बिगाड़ देगा, ये इंग्लिश का टीचर है, ये नेचर को नटूरे पढ़ा रहा, इसे सस्पेंड करो यहाँ से। तो प्रिंसिपल ने कहा कि सर ऐसा है, हम सस्पेंड तो कर दें, ये बहुत गरीब है, इसका फटूरे खराब हो जाएगा। उधर को बोला, वो बोला इसका फ्यूचर खराब हो जाएगा। प्रिंसिपल बोला कि हम इसको सस्पेंड तो कर दे मगर इसका फटूरे खराब हो जाएगा। हामिद अली अख्तर साहब पढ़ते थे सरकारी में, उन्होंने तज़किरा किया ना, तो एक मरतबा जब सर्दी शुरू, बरसात शुरू हुई तो ये शहर जाने लगे। तो इनके दोस्त ने पूछा भाई हामिद भाई कहाँ जा रहे हैं आप? इन्होंने कहा शहर जा रहा हूँ छाता लेने के लिए। कहा कि देखो तुम गांव के रहने वाले और गांव में रहते हो, शहर के लोग बहुत होशियार होते हैं, वो जितने का छाता बताए उससे आधे में लेना। खैर ये शहर में पहुंचे, छाते की दुकान पर कहा कि ये छाता कितने का है? उसने कहा 600 रुपए का। 600 नहीं, मैं 300 रुपए में दो यार।
उसने कहा मैं 300 रुपये में तो नहीं दे सकता। अच्छा ऐसा करो 500 रुपये लाओ। कहा कि नहीं 250 रुपये में दो, वो तो आधे की बात है ना। क्या भाई 250 नहीं यार, 250 में तो बहुत वो है। अच्छा ऐसा करो तुम 400 में ले लो, क्या अब 200 में लूंगा। अच्छा उसे गुस्सा आ गया, कहा कि फ्री ले जा, कहा कि अब 2 लूंगा। चलिए ये तो कुछ उसकी बात थी तंज़ो मिज़ाह की। ये जो उर्दू ज़ुबान व अदब के चैलेंजेस हैं हिंदुस्तान में दरपेश हैं हम लोगों को ज़ुबान के सिलसिले में, सही बात यह है कि हमारे ये सुलझे हुए शोरा उन चैलेंजेस का जवाब दे रहे हैं, और इन शोरा और इन उदाबा की वजह से ये ज़ुबान हिंदुस्तान में महफूज है और महफूज रहेगी। वो जो बड़े बड़े शोरा है ना, जो चंद गज़लें दोहराते रहते हैं, उनसे ये ज़ुबान महफूज नहीं रहेगी। जो अवामी बड़े बड़े मुशारे होते हैं, बल्कि जो छोटे छोटे मुशारे होते हैं, इन मुशारों की वजह से ये गलियों में जिंदा रहेगी, ये घरों में जिंदा रहेगी, ये बड़े बड़े कैंपस की वजह से ये जिंदा नहीं रहेगी। तो ये एक बहुत बड़ा काम हो रहा है कि ये छोटे मुशारे जिनमें हम बहुत अच्छे शेर सुनते हैं, और हमारे बच्चे भी यहाँ सुन रहे थे, वो भी महसूस हो रहे थे, तो इंशाअल्लाह ये उर्दू ज़ुबान कभी ख़त्म नहीं होगी। वो उर्दू ज़ुबान का काफिला जो वली दखनी से चला था और आज हमारे हामिद अली अख्तर साहब की निज़ामत में और अब्दुल गफ़्फ़ार सिद्दीकी साहब की कन्वीनरशिप में ये अपने इख्तिताम को पहुँच रहा, तो ये काफिला इसी तरह रवां दवां रहेगा। मैं भी चंद शेर सुना देता हूँ, अगरचे मैं स्टेज का शायर नहीं हूँ, लेकिन क्योंकि आपने मुझे एक मुशायरे का सदर बना दिया है इसलिए ज़रूरी महसूस होता है। फैसला यूं मुंसिफे शहर के कागज़ों में था, फैसला यूं मुंसिफे शहर के कागज़ों में था, मेरा नाम खुद मेरे कातिलों में था, मेरा नाम खुद मेरे कातिलों में था। दौलत में खेलने लगा अमीरे शहर बन गया, दौलत में खेलने लगा अमीरे शहर बन गया, अब तक जो मेरे शहर के जाहिलों में था। आप हर जगह देखें, मस्जिद मदरसे सबके मुतवल्ली वही जाहिल लोग बने हुए दौलत की वजह से। नहीं तो ये एक खास पस मंजर में मैंने शेर कहा था। लाश से मेरी लिपट कर देर तक रोता रहा, लाश से लिपट कर मेरी देर तक रोता रहा, मेरा दुश्मन जो मेरे कातिलों में था, मेरा दुश्मन जो मेरे कातिलों में था। वो मेमारे शहर वो पैकरे फुलूस, वो मेमारे शहर वो पैकरे फुलूस, वाइज़ों में था न ज़ाहिदों में था, वाइज़ों में था न ज़ाहिदों में था। सूना कर गई सारे शहर को उसकी मौत, सूना कर गई सारे शहर को उसकी मौत, सारा शहर जिसके नाकिदों में था, सारा शहर जिसके नाकिदों में था। लूट लिया आखिर कार उसने खुद काफिला, लूट लिया आखिरकार उसने खुद काफिला, आगाज में सिराज जो कायदों में था। और एक पुरानी गज़ल के चंद शेर। तस्वीर खींचता था मैं तेरे शबाब की, तस्वीर खींचता था मैं तेरे शबाब की, शर्मा की किरणें लौट गई आफताब की, शर्मा की किरणें लौट गई आफताब की। हम मुजरिमे वफा सही महशर से क्यों डरे। इस वक्त मुझे मौलवी ना समझ के शायद समझ कर शेर सुनिएगा। हम मुजरिमे वफा सही महशर से क्यों डरे, महशर तो एक अदा है तुम्हारे शबाब की, महशर तो एक अदा है तुम्हारे शबाब की। मेरे गुनाह आ न सके जब हिसाब में, मेरे गुनाह आ न सके जब हिसाब में, उम्मीद बन गई करमे बेहिसाब की, उम्मीद बन गई करमे बेहिसाब की। आए जो बराए इयादत कभी सिराज, आए जो बराए इयादत कभी सिराज, हालत संभल गई दिले खाना खराब की। मैं आखिर में जनाब अब्दुल गफ्फार सिद्दीकी साहब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इतनी खूबसूरत ये अदबी शाम मुनक़िद की और शादी के मौके पर जो बहुत सी खुराफात लोग करते हैं उनसे किनारा कशी करके आपने एक अदबी महफिल सजाई और बहुत सारे लोगों को जहाँ जहाँ ये पैगाम जा रहा है हमारे Ashraf Bastavi साहब के ज़रिए से ये हज़ारों लोगों तक ये पैगाम जाएगा कि लोग ऐसे मौके पर फजूलियात और खुराफात से बचकर अदबी महफिलें मुनक़िद करें और उर्दू ज़ुबान और अदब को ज़िंदा रखने का एक अजीम कारनामा अंजाम दिया। तो मैं अब्दुल गफ्फार सिद्दीकी साहब का और ख़ास तौर पर अपने अजीज़ हामिद अली अख्तर साहब का कि वो पूरे काफिले के साथ 150 175 किलोमीटर का सफ़र तय करके मौसम की शिद्दत में यहाँ पर तशरीफ़ लाए और ये लोग जो बहुत बड़े एजाज़िया लेते हैं, यहाँ पर एजाज़ी तौर पर इन्होंने गोया के मुशायरे में शिरकत की। तो मैं इन तमाम शोरा का जो यहाँ पर तशरीफ़ लाए, जिनसे हमने सुना, जिनसे हम महजूज हुए, जिनसे हमने बहुत कुछ सीखा और अपनी रूह को बालीदगी अता की, हमने अपने अवातिफ और जज्बात को सुरूर और कैफ की दुनिया में हम ले गए। उन तमाम शोरा का दिल की गहराइयों से शुक्रिया और सामीन का भी मैं तशक्कुर करता हूँ कि उन्होंने आखिर तक गोया कि निहायत जोश के साथ, होश के साथ, संजीदगी के साथ, गौर फ़िक्र के साथ अशार को सुना और दाद और तहसीन से नवाजा, जो हमारे इन मेहमानों की और शायरों की ख़ास ज़ियाफ़त है। तो आपने ज़ियाफ़त का भी हक अदा किया। इन चंद बातों के साथ मैं अपनी गुफ्तगू ख़त्म करता हूँ और आपसे इजाज़त चाहता हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग बस 2 मिनट और सब रखें। एक किताब है जो मोहम्मद दानिश साहब के लिए, उसके इजरा होगा और फिर आपको कुछ तकसीम किया जाएगा छुआरे निकाल के उसमें। जी छुआरे मैं समझ गया था, वो तकसीम होंगे। पहले ये कर लीजिए। आइए, दानिश नामा है।
जी जी हाजिर।
आइए भाई, आइए।
शादी।
ये भी लाइव हुआ है।
वो ले लें पहले।